हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब खुश हैं, मस्त हैं और मन लगाकर पढ़ाई भी कर रहे हैं, राइट। तो मैं पूनम प्रजापत कक्षा ग्यारहवीं में आप सभी बच्चों का स्वागत करती हूँ। बच्चों आज हम पढ़ने वाले हैं अपना सेकंड बुक का फर्स्ट चैप्टर, जिसका नाम है Redox Reaction, है ना, ऑक्सीकरण अपचयन अभिक्रिया, जिसमें हम लोग ऑक्सीकरण अपचयन क्या होता है पूरा डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो रेडॉक्स अभिक्रिया यानी ऑक्सीकरण अपचयन होता क्या है, तो सबसे पहले आप देखेंगे स्क्रीन के ऊपर आपको नजर आ रहा है कि कई रासायनिक अभिक्रियाओं में एक रासायनिक पदार्थ से दूसरे में इलेक्ट्रॉन स्थानांतरण होता है। ये इलेक्ट्रॉन स्थानांतरण अभिक्रियाएं रेडॉक्स अभिक्रिया या ऑक्सीकरण अपचयन अभिक्रियाएं कहलाती है। क्लियर है? यानी कि redox reactions क्या होती हैं, यानी ऐसी अभिक्रिया जिसमें एक साथ ऑक्सीकरण अपचयन दोनों देखा जाता है। क्लियर? बात समझ आ गई, सभी को आ गई। तो चलते हैं आगे। अब आता है अगला। अब ये कहते हैं कि ऑक्सीकरण अपचयन की दूसरी तरीके से हम इसे कैसे व्यक्त कर सकते हैं, तो कहा कि जिनमें ऑक्सीकरण अपचयन एक साथ होते हैं, जैसे मैंने बोला है, है ना, साथ ही ऑक्सीकरण अपचयन में आप, अ, इलेक्ट्रॉन स्थानांतरण के आधार पर भी इसको डिफाइन कर सकते हैं। यानी कई परिभाषाएं हैं जिन्हें आप पढ़ सकते हैं, जिनके आधार पर ये आप जान सकते हैं कि ऑक्सीडेशन रिडक्शन क्या होता है, जो हम इसी चैप्टर में कंटिन्यू धीरे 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 सब राज खोलते जाएंगे। ठीक है, तो बात समझ में आ गई होगी कि Redox Reaction क्या होती है। तो जैसे अपन सब जानते हैं कि सी यू प्लस क्या भाई, C U O plus H two is equal to क्या हो जाता है बेटा, C U plus H, C U O plus, sorry, C U plus H two O, right, हाँ या ना, C U plus H two O, यानी कि इसका इसमें क्या हो गया अपचयन, और इसका इसमें क्या हो गया ऑक्सीकरण। डन है जी, मामला बिल्कुल डन है, बिल्कुल है, बात क्लियर हो गई होगी, है ना। यानी कि यहां से वन मार्क्स क्वेश्चन आता है। वन मार्क्स क्वेश्चन क्या कहता है, ऑक्सीकरण अपचयन क्या होता है परिभाषित करो और उसे रासायनिक समीकरण से प्रदर्शित करो। तो आप इस तरह से परिभाषा लिखकर उसकी रिएक्शन लिख सकते हैं, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। चलो अब चलते हैं आगे। अब आता है किसी अभिक्रिया में S N C L two का S N C L four में ऑक्सीकरण और F E C L three का F E C L two में अपचयन हो रहा है। एक रिएक्शन आपके सामने मैं लिख देती हूं, S N C L two, S N C L two is equal to S N C L four, ठीक है। वहीं पर F E C L, F E C L क्या भाई थ्री से F E C L two, FeCl2, ठीक बात है। इस रिएक्शन में आप बखूबी देख सकते हैं कि Cl3 से Cl2 जा रहा है और 2 से 4 जा रहा है, तो यहाँ कमी यहाँ वृद्धि, तो क्या हो रहा है भाई? तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर क्लोरीन की मात्रा बढ़ रही है तो यानी माइनस बढ़ रहा है तो ऑक्सीकरण, और माइनस घट रहा है तो अपचयन होता है। क्लियर है बात? यहाँ पर हो जाता है अपचयन, यहाँ हो जाता है ऑक्सीकरण, यहाँ हो जाता है अपचयन। बात समझ में आ गई होगी सभी बच्चों को मेरे, हाँ या ना? हाँ या ना बच्चों जल्दी बताओ, क्लियर है? कॉन्सेप्ट में कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए, कॉन्सेप्ट में कोई इशू आना ही नहीं चाहिए। चले आइए, अब ये कह रहा है कि एक अर्ध अभिक्रिया ऑक्सीकरण को व्यक्त करती है और दूसरी अपचयन को, यानी अर्ध अभिक्रियाओं के रूप में आपको लिखना होता है तो अर्ध अभिक्रियाएं ऑक्सीकरण अपचयन को प्रदर्शित करती हैं। चूंकि ऑक्सीकरण के प्रक्रम में इलेक्ट्रॉन त्यागे जाते हैं और अपचयन के रूप में इलेक्ट्रॉन ग्रहण किए जाते हैं। इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट से आपको ध्यान में रखना है क्या कि ऑक्सीकरण के प्रक्रम में जब इलेक्ट्रॉन का दान किया जाता है, जब कोई भी तत्व इलेक्ट्रॉन दान करता है तो वहां ऑक्सीकरण, और जब वो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है तो अपचयन की क्रिया संपन्न होती है। चले, इसीलिए किसी रेडॉक्स अभिक्रिया में ऑक्सीकृत होने वाले पदार्थ से अपचयित होने वाले पदार्थ पर इलेक्ट्रॉनों का स्थानांतरण होता है। यानी ये इसीलिए किसी रेडॉक्स अभिक्रिया में ऑक्सीकृत होने वाले पदार्थ से अपचयित होने वाले पदार्थ पर इलेक्ट्रॉनों का स्थानांतरण होता है। क्या कहना चाहता है कि ऑक्सीकरण से अपचयन होता है या अपचयन से ऑक्सीकरण होता है तो इलेक्ट्रॉनों का स्थानांतरण होता है, यानी इलेक्ट्रॉन के आधार पर किसका ऑक्सीकरण हो रहा है किसका अपचयन होता है ये भी मैटर करता है। राइट, बात समझ में आ गई होगी सभी को, कोई डाउट नहीं, यहाँ पर कोई शक नहीं, कोई शंका नहीं, किसी को भी नहीं है ना, होनी भी नहीं चाहिए। चलिए, तो आपके सामने रिएक्शन मौजूद है, आप देख सकते हैं, जैसे यहाँ लिखा गया है S N C L two राजा, क्या लिखा गया है जरा ध्यान देंगे सभी बच्चे मेरे, क्या लिखा गया है S N C L two, S N F E C L three, S N C L four, F E C L. अब यहाँ पर अर्ध अभिक्रिया, यानी कि अर्ध अभिक्रिया का मतलब क्या होता है, कई बच्चे कंफ्यूज हो ही जाते हैं, यानी कि पढ़ते पढ़ते कुछ छोटी छोटी बातें भी बच्चा पूछ ही लेता है कि मैम अर्ध अभिक्रिया मतलब क्या। मैं कहती हूं कि सबको सब कुछ नहीं आता, छोटी से छोटी बात भी स्टडी के संबंध में अगर नहीं समझ आए तो बिना किसी भी हेजिटेशन के बेटा पूछ लेनी चाहिए कि मैम ये क्या होता है, क्योंकि उसमें कभी भी आपको शर्म नहीं आनी चाहिए, क्योंकि अगर वहां पर आप रुक गए तो मतलब आप काफी जगह अपने आप को रोक लोगे, वहां से डाउट क्रिएट होना शुरू हो जाएंगे, है ना। तो Doubtnut में हो तो Doubtnut के Doubtnut पे पढ़ के तो डाउट होना ही नहीं चाहिए, राइट। तो मैं यही कहूंगी तुम लोगों को कि छोटी छोटी बातें भी कई बच्चों को डाउट क्रिएट कर देती है। जैसे अर्ध अभिक्रिया मैम क्या होती है, तो बेटा कुछ नहीं होती, सेम जो रिएक्टेंट है और जो प्रोडक्ट है वो आपस में एक दूसरे में एक्सचेंज हो रहे हैं, इतना तो आपको मालूम चल जाता होगा। यस और नो? <clears throat> जल्दी से बता दो, चल जाता है ना पता? हाँ, तो वहां पर भी यही बात है कि यहां पर यदि मैं S N C L two को देखूं तो ये S N C L four में बदल रहा है, तो आप इसको बाहर निकालो कि भाई आ जाओ, तुम्हें हम अलग से ट्रीट करेंगे, है ना। तो इसको अलग से लिख दो, ये लिख दिया। तो यहाँ पर आप S N C L two, S N C L four को देखोगे ना, तो S N C L two, S N C L four में से टिन के ऊपर क्या चार्ज है, प्लस टू, और यहाँ पर क्या चार्ज है, प्लस फोर। कैसे मालूम चला? देखो एस एन और सी एल, सी एल पर टू है, है ना, यानी ये किसके ऊपर था चार्ज, इसके ऊपर, और इसका चार्ज इसके ऊपर माइनस वन, ठीक बात है। तो ये इसके ऊपर, ये इसके ऊपर, तो क्या बन गया S N C L two. तो यहाँ प्लस टू है, यहाँ प्लस फोर है, यानी इसने दो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन का दान कर दिया। जब इलेक्ट्रॉन दान होते हैं तो आप सबको मैं पहले ही बता चुकी हूँ क्या होता है। जब दान होता है तो हम कहते हैं उसको क्या भाई, हम कहते हैं उसको अप ऑक्सीकरण, और जब ग्रहण किए जाते हैं तो हम कह देते हैं क्या बेटा, अपचयन। सबको क्लियर? यस और नो जल्दी से बताओ फटाफट फटाफट फटाफट, मेरे गोपाल गोपाल, मेरे बच्चे, मेरे राजा बच्चे, जल्दी से बता दें कि यस मैम समझ में आ गया। क्लियर है? फिर इन अभिक्रियाओं को वापस जोड़ करके आप पूर्ण अभिक्रिया यानी कि रेडॉक्स अभिक्रिया को प्रदर्शित कर सकते हैं। It's a very good definition और बहुत ही अच्छा एक्सप्लेनेशन के साथ डिफाइन किया गया है। चले आइए अब चलते हैं आगे। रेडॉक्स अभिक्रियाओं के लिए अन्य उदाहरण निम्न हैं। रेडॉक्स अभिक्रियाओं में अन्य एग्जाम्पल्स कैसे होते हैं वो भी अपन चेक कर लेते हैं। जैसे S Z N H two S O four के साथ रिएक्शन करता है तो क्या होता है, तो Z N Z N S O four के साथ, यानी जेड एन से जेड एन प्लस टू में कन्वर्ट हुआ, यानी दो इलेक्ट्रॉन का उसने दान किया। फिर हाइड्रोजन ने क्या किया, दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण किया और एच टू ले लिया। ये कैसे हुआ <clears throat> ये आपको पता होना चाहिए। चलो मैं बता देती हूँ, जिसको पता नहीं है वो बच्चा ध्यान दे ले इधर। जैसे जेडन है, है ना, और H two S O four है, तो ये क्या कर रहा है, जेडन और यहाँ पर एच दो एच है प्लस में और S O four minus two, ठीक बात है। अब यहाँ माइनस टू है तो ये क्या करेगा, ये प्लस में कन्वर्ट होगा प्लस टू में, तो यानी कि इसने दो इलेक्ट्रॉन का दान कर दिया <clears throat> हाँ या ना, दो इलेक्ट्रॉन का दान किया तो यहां पर ये दो इलेक्ट्रॉन दिखाई दे रहे, दे रहे, वही दो इलेक्ट्रॉन किसने ग्रहण कर लिए बेटा, हाइड्रोजन ने, और एच टू गैस में रिमूव हो गया। क्लियर है? अब आ जाओ similarly C U O H two C U plus H two O, C U plus two electron C U H two two H plus दो इलेक्ट्रॉन।
जहां पर इलेक्ट्रॉन ग्रहण हो रहा है वहां पर अपचयन, जहां दान हो रहा है वहां पर ऑक्सीकरण होता है। ये बात आपके रूह तक पहुंच जानी चाहिए और माइंड में फिट हो जानी चाहिए, एकदम फिट फिट फिट, जहां कोई भी इश्यू ना हो। क्लियर? बात समझ में आई या नहीं? जल्दी से बताओ मेरे बच्चों, क्लियर हुआ या नहीं? ये कॉन्सेप्ट ऑक्सीकरण अपचयन में रेडॉक्स अभिक्रिया क्या होती है, कैसे प्रदर्शित होती है, किस आधार पर प्रदर्शित होती है, ये सब कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका है। डन। चलिए तो शुरू करते हैं आगे। अब ये कहता है S N C L two, two H G C L two, S N C L four, H G two C L two redox अभिक्रिया है। S N plus two, S N plus four, दो इलेक्ट्रॉन दान किया और इसने दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण किया, तो सिमिलरली इसका ऑक्सीकरण और इसका क्या हो रहा है बेटा, अपचयन हो रहा है। It's a very very important, very very important क्या है भाई, एग्जाम्पल है जो एग्जाम में पूछा जाता है, तो थोड़ा ध्यान से इनको भी आप कर लेंगे, ठीक है। इसी प्रकार सोडियम और क्लोरीन के संयोग से सोडियम क्लोराइड का बनना, यानी कि सोडियम और क्लोरीन के संयोग से सोडियम क्लोराइड Na प्लस और Cl माइनस के संयोग से NaCl बनता है। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं आप कि यहाँ पर जब कोई रिएक्शन होती है, जब ये रिएक्शन होती है तो यहाँ पर इसने क्या किया है, एक इलेक्ट्रॉन का क्या किया है भाई, एक इलेक्ट्रॉन का दान किया है और इसने एक इलेक्ट्रॉन को क्या कर लिया है, ग्रहण कर लिया है। अब यहाँ पर अगर आप दो सोडियम ले रहे हैं तो इसने दो इलेक्ट्रॉन का दान किया और इसने दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण किए हैं। जिसने दान किया वो क्या है भाई, उसका क्या हुआ है, ऑक्सीकरण, और जिसने ग्रहण किया उसका क्या हुआ भाई, अपचयन। क्लियर है? जल्दी बताओ, जल्दी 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 मेरे बच्चों, सभी बच्चे जल्दी से बताएंगे। क्लियर है? ओके डन। चलिए अब चलते हैं आगे। अब ये कह रहे हैं कि यहाँ सोडियम का ऑक्सीकरण व क्लोरीन का अपचयन होता है, तो जल्दी से बताओ क्या ये बात सही है? क्या ये बात सही है कि इसका ऑक्सीकरण हो रहा है और इसका अपचयन हो रहा है? सही है ना? बिल्कुल है, जरूरी है, बात समझ में आ गई है। तो ऑक्सीकरण अपचयन तो क्लियर हो चुका है। अब ये कह रहे हैं कि आसानी समझने के लिए ऊपर दी गई अभिक्रियाओं को दो चरणों में लिखा जा सकता है। एक में इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाला जाता है, दूसरे में इलेक्ट्रॉन को प्राप्त किया जाता है। क्यों भाई, सही तो है। जैसे NaCl की आपने बात की तो Na प्लस यानी कि एक इलेक्ट्रॉन को निकाल दिया, Cl माइनस यानी एक इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर लिया। तो एक को निकालते हुए दिखाओ, एक को ग्रहण करते हुए दिखाओ, तो अपने आप समझ में आ जाता है कि इसका किसका ऑक्सीकरण हो रहा है, किसका अपचयन हो रहा है। यहाँ पर साफ साफ नजर आ रहा है कि किसका ऑक्सीकरण है और किसका अपचयन हो रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Na, तो Na ने एक इलेक्ट्रॉन यानी कि दो Na है तो दो इलेक्ट्रॉन का दान कर दिया, तो यहाँ ऑक्सीकरण हो रहा है, और इसने दो जो इलेक्ट्रॉन इसने दान किए वो इसने ग्रहण किए और यहाँ क्या हो गया है, अपचयन हो गया है। जल्दी से बता दो मुझे बात समझ में आई है या नहीं। कितने बच्चों का कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका है मुझे जल्दी से बताओ कि yes ma'am, oxidation reduction is completely clear.
क्लियर है? ओके ओके, चलिए अब यहाँ पर देखो कितना अच्छा लग रहा है, कितना प्यारा लग रहा है कि अपने आप ही समझा रहा है कि इलेक्ट्रॉन निष्कासित हो रहे हैं। जब इलेक्ट्रॉन का निष्कासन होता है तो क्या होता है? ऑक्सी ऑक्सीकरण होता है। और वहीं पर इलेक्ट्रॉन यदि क्या हो जाते हैं भाई, ग्रहण कर लिए जाते हैं तो क्या हो जाता है भाई, अपचयन हो जाता है। ठीक है, आइए अब चलते हैं आगे। ये बेसिक कॉन्सेप्ट है जो आपको समझ में आना चाहिए, जहां से एग्जाम में क्वेश्चन आए तो आप क्लियरली बिना किसी डाउट के उसको लिख कर आ जाएं। चलते हैं आगे। अब आता है आपके पास, इसे इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, यानी आप इसे सोडियम ऑक्सीकरण के रूप में और अपचयन के रूप में भी लिख सकते हैं। उपरोक्त दोनों चरणों को अर्ध अभिक्रिया कहते हैं। इसमें इलेक्ट्रॉनों का स्थानांतरण जो होता है वो साफ-साफ दिखाई देता है, नो डाउट, बिल्कुल साफ-साफ नजर आ रहा है कि दो अर्ध अभिक्रियाओं को जोड़ने पर पूर्ण अभिक्रिया प्राप्त होती है, जिसे रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं, जो कि आपके सामने लिखी गई भी है। सही है? जल्दी बताओ, यस और नो, यस और नो, जल्दी से बता दो भाई साहब, क्लियर हुआ या नहीं? क्लियर है? चलो आ जाओ, फिर आ जाओ। अब ये कह रहे हैं कि इस प्रकार की अभिक्रियाओं में इलेक्ट्रॉनों का निष्कासन करने वाली अर्ध अभिक्रियाओं को ऑक्सीकरण अभिक्रिया, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने वाली को अपचयन अभिक्रिया कहते हैं। यानी कि अब ये फाइनली उस स्टेप पर आ चुके हैं कि जहां पर क्लियरली क्लियरली समझा दिया जाए कि ऑक्सीकरण अपचयन किस माध्यम से समझाया जाता है, किस किस तरीके से हम उसे मतलब कि एक्सप्लेन कर सकते हैं और कितना अच्छा हम उसको डिफाइन कर सकते हैं कि हम किन शब्दों में उन्हें व्यक्त करें। थ्योरेटिकली एग्जाम में आता है तो आप उसे किस तरह से लिखेंगे। मैंने बहुत अलग-अलग तरीके से एग्जाम्पल लेके आपको समझा दिया है, आपको बात समझ में भी आ गई होगी। तो चले, ऑक्सीकरण अपचयन की क्रियाएं क्लियर हो गई हैं। अब ये कह रहा है कि क्लोरीन, ऑक्सीजन तथा सल्फर अपचयित हो रहे हैं और ऑक्सीकारक का कार्य करते हैं, क्योंकि ये सोडियम द्वारा दिए गए इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण करते हैं, रेडॉक्स अभिक्रिया कहलाती है। <clears throat> जरा ध्यान दो, अगर अपने पास क्लोरीन है, ऑक्सीजन है और सल्फर है, तो ये ऐसे हैं जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करते हैं, तो ये अपचयित हो जाते हैं, और जो स्वयं का अपचयन तो दूसरे का क्या करेंगे, दूसरे का क्या करेंगे, ऑक्सीकरण करेंगे। स्वयं का अपचयन दूसरे का ऑक्सीकरण करेंगे तो ये क्या कहलाएंगे, ऑक्सीकारक कहलाएंगे। ये ऑक्सीकारक की तरह कार्य करते हैं, जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करते हैं और इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके दूसरे का क्या कर देते हैं, ऑक्सीकरण कर देते हैं, स्वयं का अपचयन कर देते हैं, ऑक्सीकारक कहलाते हैं। बच्चों, बच्चे बहुत ज़्यादा आप लोग कंफ्यूज रहते हैं, ऑक्सीकारक क्या होते हैं, ऑक्सीकरण क्या होते हैं, क्या ऑक्सीकरण करने वाला ही ऑक्सीकारक होता है? बिल्कुल ऑक्सीकरण करने वाला ही ऑक्सीकारक होता है, लेकिन जब वो दूसरे का ऑक्सीकरण कर रहा होता है तो उसी वजह से उसे ऑक्सीकारक कहा जाता है, और जब वो दूसरे का ऑक्सीकरण कर रहा होता है तो उस समय उसका खुद का अपचयन हो रहा होता है। वो कहते हैं ना कि खुद जलकर रोशनी की, है ना, खुद जले और रोशनी हो गई, तो वही बात है कि दीपक जलकर उजाला फैलाता है, तो वही बात है ऑक्सीकारक वो होता है जो खुद का तो अपचयन करता है पर दूसरे का क्या कर देता है, ऑक्सीकरण कर देता है। क्लियर, बात समझ में आ गई? आ जाइए तो इसके उदाहरण देखो भाई, ओ हो हो हो, ये तो खूब एग्जाम्पल्स दिए गए हैं। जल्दी से आप अपनी कॉपी में लिखेंगे और जल्दी से बिना देखे एकदम छुपाते हुए बताएंगे किसका ऑक्सीकरण किसका अपचयन हो रहा है। केवल और केवल इतना ही देख लेना कि ये आंसर्स मत देखना, देखो अपनी ईमानदारी अपने पास है। <clears throat> मैंने तो एग्जाम्पल दे दिए हैं, आपको खुद को देखना है कि किसका ऑक्सीकरण क्यों हो रहा है। अब ये लिख रहे हैं कि जेडन का ऑक्सीकरण हो रहा है, क्यों भाई, क्यों हो रहा है ऑक्सीकरण जेडन का? जेडन का ऑक्सीकरण क्यों हो रहा है? जेडन का ऑक्सीकरण क्यों हो रहा है भाई? <clears throat> जेडन का ऑक्सीकरण इसलिए हो रहा है क्योंकि जेडन ने दो इलेक्ट्रॉन का दान किया है। जब दो इलेक्ट्रॉनों का दान होता है तो ऑक्सीकरण होता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। वहीं पर यहाँ दो इलेक्ट्रॉनों का ग्रहण किए जा रहे हैं, ग्रहण किए जा रहे हैं तो क्या हो रहा है, अपचयन। एक बात तो है, अगर आप थोड़ा सा ध्यान रहें, थोड़ा सा ध्यान दें, अगर अभिकारक की तरफ क्या लिखे गए हैं, अभिकारक की तरफ अगर क्या लिखा गया है, इलेक्ट्रॉन लिखा गया है, अभिकारक की तरफ इलेक्ट्रॉन लिखा गया है तो वो क्या हो जाता है भाई, अभिकारक की तरफ इलेक्ट्रॉन लिखने की वजह से क्या हो जाता है, उसका हमेशा अपचयन होता है, क्योंकि वो उस समय इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर रहा होता है। और वहीं पर उत्पाद की तरफ यदि इलेक्ट्रॉन लिखा गया है, बच्चों ध्यान से लिख लेना, उत्पाद की तरफ इलेक्ट्रॉन लिखा गया है तो उसका हमेशा ऑक्सीकरण होता है। क्यों? क्योंकि वो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन का दान कर रहा होता है। क्लियर है हाँ या ना? जल्दी से बताएंगे मेरे सभी बच्चे, समझ आई या नहीं? ये दो बात क्लियर हुई या नहीं? हो गई, वेरी गुड। तो जल्दी से कमेंट्स में लिख दो यस मैम, और जल्दी से जल्दी जितना हो सके क्लास को शेयर कर दो फटाफट, ताकि सभी बच्चे क्लास को देख सकें, जुड़ सकें। C U O H two, C U plus H two O redox अभिक्रिया, सी यू टू प्लस दो इलेक्ट्रॉन, सी यू अपचयन, यानी अभी देख लो वही बात है यहाँ पर इलेक्ट्रॉन ले रहा है तो क्या हो रहा है भाई, अभिकारक की तरफ है इलेक्ट्रॉन तो क्या हो रहा है, अपचयन। Similarly S N C L two, H G C L two, S N C L four, H G C L two, तो आप देख सकते हैं सी एल टू से C L four, C L two से C L two, H G two C L two, H G two C L two. अब मुझे बताओ यहाँ पर हो रहा है प्लस, यहाँ हो रहा है plus two, H G C L two, तो यानी कि यहाँ पर प्लस दो, यहाँ माइनस एक। यहाँ पर क्या हो रहा है, प्लस टू की जगह क्या आ रहा है, अब क्या आ रहा है, plus one minus one, plus two से प्लस वन हो गया, यानी इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लिया, तो यहाँ हो रहा है अपचयन, अपचयन, और यहाँ हो रहा है ऑक्सीकरण। हाँ या ना बच्चों, हाँ या ना? देखो ऑक्सीकरण अपचयन को मैंने कितना वाइड समझा दिया है, ऐसा आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगा, इसीलिए अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। चले आओ सरकार, अब चलते हैं ऑक्सीकरण बेसिकली क्या रीजन होता है। ऑक्सीकरण अपचयन साथ साथ तो देख लिया, इंडिविजुअल ऑक्सीकरण अपचयन क्या होता है वो कैसे जानोगे, तो कहा कि तत्वों का ऑक्सीजन से मिलकर ऑक्सीकरण हो जाता है। सामान्य रूप से ऑक्सीजन के संयोग के कारण मीथेन का ऑक्सीकरण हो जाता है। ये क्या कहना चाह रहा है कि ऑक्सीकरण क्या होता है, किसी के साथ भी ऑक्सीजन का जुड़ना ऑक्सीकरण, इट्स अ नेचुरल। हम नाइन्थ से पढ़ते हुए आ रहे हैं कि ऑक्सीकरण क्या होता है, ऑक्सीजन का जुड़ना, ठीक बात। जैसे C H four plus two O two is equal to two C O two plus H two O, यहाँ पर कार्बन के साथ में ऑक्सीजन जुड़ा और यहाँ ऑक्सीजन के साथ में हाइड्रोजन जुड़ा। जब कार्बन के साथ में ऑक्सीजन जुड़ा या हाइड्रोजन का निकलना क्या कहलाया, ऑक्सीकरण, और ये क्या कहलाया, अपचयन। चले अब ये क्या कह रहा है, हाइड्रोजन का निकलना भी ऑक्सीकरण होता है। निम्नलिखित अभिक्रिया में हाइड्रोजन का निष्कासन ऑक्सीकरण का उदाहरण है। हाँ या ना, हाँ या ना बच्चों। देखो H two S is equal plus O two is equal to two S plus two H two O. बात समझ में आ गई होगी, सभी को बात क्लियर हो गई होगी। फटाफट जल्दी से बताएंगे कि यस या नो। चले बात समझ में आई या नहीं, जल्दी जल्दी बताओ, हाँ या ना, हाँ या ना, जल्दी से बता दो। क्लियर, सबको बात समझ में आई? ओके डन। चलिए, जब ऑक्सीजन के अलावा अन्य विद्युत ऋणी तत्वों का जुड़ना होता है तब यह अभिक्रिया भी ऑक्सीकरण कहलाती है। जब ऑक्सीजन के अलावा अन्य विद्युत ऋण विद्युत ऋण विद्युत तत्वों का जुड़ना होता है तब यह अभिक्रिया भी ऑक्सीकरण कहलाती है। यानी कि ऑक्सीजन के अलावा कोई ऋण विद्युत तत्व यानी कि माइनस चार्ज जिसके ऊपर होता है, या यूं कहते हैं जो इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करने वाला होता है, अगर वो जुड़ा हुआ हो या उसकी संख्या में वृद्धि हो तो भी ऑक्सीकरण कहलाता है। मैग्नीशियम का ऑक्सीकरण फ्लोरीन, क्लोरीन तथा सल्फर द्वारा निम्नलिखित रूप से प्रदर्शित किया जा सकता है। जैसे मैग्नीशियम है, इसके साथ फ्लोरीन जुड़ जाता है, मैग्नीशियम है, अब इसके साथ क्या जुड़ गया भाई, इसके साथ फ्लोरीन जुड़ गया है ना, तो ये विद्युत ऋणी तत्व ही तो है, ये जुड़ने से भी ऑक्सीकरण हो गया, क्लोरीन के जुड़ने से भी ऑक्सीकरण हो गया, सल्फर के जुड़ने से भी ऑक्सीकरण हो गया। बच्चों ध्यान देना है कि मैम हमें कैसे याद रहेगा, हम कैसे याद करेंगे, <clears throat> हम कैसे याद करेंगे इसको। तो मैग्नीशियम का ऑक्सीकरण फ्लोरीन, क्लोरीन तथा सल्फर द्वारा निम्नलिखित अभिक्रियाओं में दर्शाया जाता है। यानी कि अगर कोई ऋण विद्युत तत्व ऑक्सीजन जुड़ता है तो आपको कहीं देखने की जरूरत ही नहीं है, आप समझ जाएंगे ऑक्सीकरण हो रहा है। बट कोई ऋण विद्युत तत्व, सबसे ज्यादा ऋण विद्युत तत्व कौन होता है, एफ ओ एन, फोन। कौन होता है, फोन होता है ना, F O N, fluorine, oxygen और नाइट्रोजन, ये अधिक विद्युत ऋणी तत्व है। अब इसकी जगह सल्फर भी आ सकता है, है ना, तो यहाँ पर इनमें से कोई यदि जुड़ता है, क्लोरीन भी आ सकता है, तो इनमें से कोई जुड़ रहा है तो वहां पर भी क्या हो रहा है बेटा, ऑक्सीकरण हो रहा है। अधिक, अत्यधिक विद्युत ऋणी तत्व किसी के साथ जुड़ता है तो उसका भी क्या हो जाता है, ऑक्सीकरण हो जाता है। किसी अभिक्रिया में हाइड्रोजन जैसे अन्य विद्युत ऋणी तत्वों के निष्कासन को भी ऑक्सीकरण कहा जाता है। जो अभिक्रिया इस प्रकार है, के फोर एफ ई सी एन का whole six H two O two two K three F E C N का whole six two K O H, right. यानी ये कह रहे हैं किसी अभिक्रिया में हाइड्रोजन जैसे अन्य धन विद्युत तत्वों के निष्कासन को भी, यानी धन विद्युत तत्व का निकलना, यहाँ पर पोटेशियम यहाँ जुड़ा हुआ है दूसरे के साथ नहीं, तो यहाँ, यहाँ से पोटेशियम की कमी, के फोर की जगह के थ्री हो गया, धन विद्युत तत्व का निकलना भी क्या कहलाता है, ऑक्सीकरण कहलाता है। एज सिमिलर एज जैसे हाइड्रोजन का निकलना, हाइड्रोजन पॉजिटिव चार्ज है ना, तो पॉजिटिव, अब माइनस जुड़ेगा तो प्लस ही तो निकलेगा भाई, सोचने वाली बात है, ज्यादा टेंशन वाली बात ही नहीं। अगर माइनस चार्ज बढ़ रहा है, माइनस कोई तत्व जो माइनस, अ, चार्ज को कंटेन करता है, यदि वो जुड़ रहा है तो ऑब्वियसली माइनस चार्ज की जगह प्लस चार्ज निकलेगा, तो पॉजिटिव चार्ज वाले यदि कोई भी एलिमेंट है वो अगर निकल जाता है, उसका यदि निष्कासन हो जाता है, तो देन हम उसे क्या कहते हैं, तो हम उसे कहते हैं क्या भाई, हम उसे कहते हैं ऑक्सीकरण। क्लियर, डन, ओके। फटाफट हम सब भेजो जल्दी से कि यस मैम हमें समझ में आया, फटाफट भेजो जल्दी सभी, एक तरफा आ जाना चाहिए। ओके चलिए आइए जी, धन विद्युत तत्व पोटेशियम के निष्कासन के कारण इसे पोटेशियम फेरोसाइनाइड का भी ऑक्सीकरण कहा जाता है। It's a very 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 important बच्चों, ध्यान कर लेना। मैंने कहा था आपको कि मैं बताऊंगी लास्ट में कि कौन कौन से क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, तो लास्ट तक क्लास को देखना भी जरूरी है, है ना। और साथ में बीच में मैं हिंट कर रही हूँ कि कौन सा क्वेश्चन आ सकता है। चले आइए अब चलते हैं। संक्षेप में कह रहे हैं कि ऑक्सीकरण पद की परिभाषा इस प्रकार है। किसी भी पदार्थ में ऑक्सीजन ऋण विद्युत तत्व का जुड़ना, हाइड्रोजन या धन विद्युत तत्व का निकलना ऑक्सीकरण कहलाता है। कितना इजी, कितना इजी, हाउ मच इजी, हाँ या ना? <clears throat> समझ में आ गया सभी बच्चों को, है ना ऑक्सीकरण इजी। देखो हमने रेडॉक्स रिएक्शन पढ़ ली, सबसे पहले शुरुआत वहीं से की, उसके बाद में ऑक्सीकरण कंप्लीट किया। नाउ अब हम लोग किस में आएंगे भाई, फाइनली हम पहुंच गए हैं अपचयन में। तो थोड़ा ध्यान से पढ़ना है कि अपचयन क्या होता है, अपचयन को अपन किस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। क्लियर? तो अपचयन क्या होता है, किसी रासायनिक अभिक्रिया में ऑक्सीजन ऋण विद्युत तत्व के साथ निकलने को या हाइड्रोजन धन विद्युत तत्व के साथ जुड़ने को अपचयन कहते हैं। वहां जो हुआ अब यहाँ सब उल्टा होगा, हाँ या ना? हाँ या ना भाई, होगा ना भाई। वहां ऑक्सीजन जुड़ा, यहाँ ऑक्सीजन निकलेगा। वहां ऋण विद्युत तत्व जुड़ा, यहाँ ऋण विद्युत तत्व निकलेगा। वहां हाइड्रोजन निकला, यहाँ हाइड्रोजन जुड़ेगा। वहां धन विद्युत तत्व निकला तो यहाँ पर जुड़ेगा। सही बात है, बिल्कुल सही पकड़े हो। तो चलते हैं आगे। इसी के उपरोक्त परिभाषा के अनुसार निम्नलिखित अभिक्रियाओं में अपचयन का उदाहरण आपको दिया जा रहा है। It's a very easy but very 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 important. H G O two H G plus O two. Clear? अब यहाँ पर आपको मुझे तो समझाने की जरूरत है नहीं, क्योंकि आपको साफ नजर आ रहा है कि आप क्या कर रहे हैं। यहाँ पर ऑक्सीजन जुड़ा हुआ था और यहाँ से ऑक्सीजन निकल गया, तो क्या हो गया बेटे, क्या हुआ जल्दी बताओ। ऑक्सीकरण नहीं, अपचयन। ऑक्सीजन निकला है राजा, तो ऑक्सीकरण कैसे हुआ, अपचयन हुआ। ठीक बात। अभी ऑक्सीजन का निष्कासन ये रहा H two H C L. अब देखो क्लोरीन तीन क्लोरीन दो, यानी कि ऋण विद्युत तत्व में क्या आ गई कमी। वहां क्या हो रहा था, बढ़ रही थी ना, बढ़ रही थी ना, तो वहां बढ़ रही थी तो ऋण विद्युत तत्व का बढ़ना तो ऑक्सीकरण, पर घटना अपचयन। ऋण विद्युत तत्व क्लोरीन का फेरिक क्लोराइड से निष्कासन, C H two double bond C H two plus H two is equal to C H three C H three. Hydrogen का जुड़ना भी क्या होता है, अपचयन। धन विद्युत तत्व का जुड़ना भी क्या होता है, अपचयन। एच जी सी एल टू तो H G two C L two, एक धन विद्युत तत्व बढ़ गया, यहाँ एच जी एक था, यहाँ एच जी दो हो गए, तो क्या हो गया राजा, यहाँ हो गया अपचयन। जल्दी से बताओ बात समझ आई है या नहीं, बात क्लियर हुई है या नहीं सभी बच्चों की। जल्दी जल्दी मुझे सभी बच्चे बता देंगे कि यस मैम हमें बिल्कुल क्लियर है। <clears throat> जल्दी जल्दी बताएंगे सभी बच्चे मेरे, सभी बच्चे बताएंगे कि बात क्लियर हुई है या नहीं। ओके ओके ओके, चलिए, ऑक्सीकरण एवं अपचयन की आधुनिक अवधारणा क्या है? ऑक्सीकरण अपचयन को हम आधुनिक रूप से, बेसिकली ऑक्सीकरण अपचयन की आधुनिक अवधारणा इलेक्ट्रॉन के आधार पर है, यानी कि इलेक्ट्रॉन देना लेना इस आधार पर, ऑक्सीकरण अंक के आधार पर बताया गया है। <clears throat> तो थोड़ा सा ध्यान देंगे सभी बच्चे कि नई अवधारणा क्या कहती है। इलेक्ट्रॉन की खोज के बाद ऑक्सीकरण अपचयन जो होता है उसका स्थानांतरण के आधार पर ही यह सब बताया गया है, राइट। इलेक्ट्रॉन की खोज के बाद ऑक्सीकरण अपचयन क्रिया में इलेक्ट्रॉनिक स्थानांतरण की प्रक्रिया को आधार बनाया गया है। इस सिद्धांत के अनुसार ऑक्सीकरण अपचयन क्रियाओं में इलेक्ट्रॉनों का आदान प्रदान होता <clears throat> है। ठीक बात। वह क्रिया जिसमें कोई परमाणु या आयन एक या एक से अधिक इलेक्ट्रॉन त्यागता है ऑक्सीकरण, तथा वह क्रिया जिसमें परमाणु या आयन एक या अधिक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है अपचयन कहलाता है। क्लियर है, बात समझ में आई? यह वह क्रिया है जिसके अंदर क्या होता है, कोई परमाणु या आयन एक से अधिक इलेक्ट्रॉन त्यागता है, उसमें ऑक्सीकरण होता है। इलेक्ट्रॉन दान ऑक्सीकरण, इलेक्ट्रॉन ग्रहण अपचयन, यानी कि आधुनिक जो ऑक्सीकरण अपचयन की अवधारणा है वो इलेक्ट्रॉन के आधार पर दी गई थी और ये सबसे ज्यादा स्टेबल भी है, वैलिड भी है। ठीक बात। <clears throat> इसी प्रकार इलेक्ट्रॉन जब त्यागा जाता है तो ऑक्सीकरण व इलेक्ट्रॉन ग्रहण किया जाता है तो अपचयन कहलाता है। जैसे आपके सामने बहुत सारी रिएक्शंस दी गई है, ऑक्सीकरण अपचयन किस आधार पर बेटा, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने के आधार पर और इलेक्ट्रॉन दान करने के आधार पर। ठीक बात है, बात तो समझ में आ गई, बात करने में कोई दिक्कत है ही नहीं। तो आओ भाई, ये क्या कह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि Fe plus two से Fe plus three electron ऑक्सीकरण, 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 अपचयन, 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 अपचयन। कैसे, कैसे हुआ, बस यहां ध्यान दो। इसने इलेक्ट्रॉन दान किया, इसने भी दान किया, इसने दान किया, ग्रहण किया, लिख लो भाई, ग्रहण किया, ग्रहण, ग्रहण। वैसे तो मैं एक ट्रिक बता चुकी हूं, अगर आपने पढ़ ली हो तो। ग्रहण, यहां पर दान, दान और फिर दान। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी सभी बच्चों को। ओके ओके ओके, चलिए जी। तो ऑक्सीकरण अपचयन, इलेक्ट्रॉन ग्रहण कहाँ होता है, कहाँ पर दान होता है, ये तो क्लियर हो गया, कोई दिक्कत है ही नहीं। आइए, ऊपर दर्शाई गई क्रियाओं से स्पष्ट है कि ऑक्सीकरण क्रिया में धनावेश में वृद्धि या फिर ऋणावेश में कमी होती है तथा अपचयन क्रिया में धनावेश में कमी या ऋणावेश में वृद्धि होती है। बच्चों ध्यान दो, ऋणावेश में कमी तथा अपचयन क्रिया में धनावेश में कमी या ऋणावेश में वृद्धि होती है। ऑक्सीकरण क्या होता है, अपचयन क्या होता है? तो जो क्रियाएं ऊपर देखी उसके अंदर बताया गया है कि ऑक्सीकरण क्रिया में धनावेश में वृद्धि होती है क्या कहना चाहते हैं कि आप कोई भी रिएक्शन लिखिए, कोई भी तत्व लिखिए, उसके ऊपर यदि पॉजिटिव चार्ज बढ़ रहा है, इट मीन्स वो दान कर रहा है। धनवान लोग धन का दान करते हैं, तो पॉजिटिव चार्ज जितना ज्यादा होगा वहां उतना ही ज्यादा ऑक्सीकरण होगा, वो प्रबल ऑक्सीकारक होगा, है ना, प्रबल वो ऑक्सीकारक होगा, खुद में से, अ, ऑक्सीकारक क्या, प्रबल अपचयक होगा, खुद का क्या कर रहा है ऑक्सीकरण, दूसरे का क्या कर रहा है अपचय, तो वो क्या करता है ऑक्सीकरण। राइट बात समझ में आई? जितना पॉजिटिव चार्ज बढ़ेगा वो उतना ही प्रबल ऑक्सीकरण होगा। अगर वो माइनस चार्ज बढ़ रहा है या पॉजिटिव चार्ज घट रहा है तो वहां पर क्या हो रहा है, अपचयन हो रहा है। पॉजिटिव चार्ज कम होना अपचयन, पॉजिटिव चार्ज का बढ़ना क्या कहलाता है, ऑक्सीकरण कहलाता है। ठीक बात है। तो चले, तो ऑक्सीकरण अवस्था समझ में आएगी। Fe plus two, Fe plus three में कन्वर्ट हो गया, यानी पॉजिटिव चार्ज बढ़ चुका है, तो बात समझ में आ चुकी है, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है, होनी भी नहीं चाहिए, क्योंकि ऑक्सीकरण अपचयन का जो कॉन्सेप्ट है वो इलेक्ट्रॉन के आधार पर यदि समझ में आ गया, इट मीन्स बहुत अच्छे से आपको बात क्लियर हो चुकी है। चलते हैं आगे। यहाँ ऑक्सीकरण अवस्थाओं में वृद्धि के कारण Fe plus two का ऑक्सीकरण हो रहा है Fe plus three में, यानी प्लस टू से प्लस थ्री की ओर बढ़ रहे हैं। यहाँ ऑक्सीकरण अवस्था में कमी के कारण एस एन प्लस फोर का अपचयन हो रहा है। एस एन प्लस फोर का अपचयन हो रहा है, यानी एस एन प्लस फोर जो है एस एन प्लस टू में जा रहा है। समझ रहे हैं मेरी बात? प्लस टू से प्लस थ्री में गया आयरन, तो वहां क्या हुआ, प्लस टू से प्लस थ्री में गया तो वहां ऑक्सीकरण अंक में वृद्धि हुई, पॉजिटिव चार्ज में वृद्धि हुई, तो वहां हुआ ऑक्सीकरण। वहीं पर यदि प्लस फोर से प्लस टू यानी पॉजिटिव चार्ज में कमी, तो क्या होगा, अपचयन। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल नहीं है। ऑक्सीकरण अवस्था को अपचयन, उपचयन अंक या ऑक्सीकरण अंक भी कहा जाता है। जो पॉजिटिव चार्ज दिखाई देता है उसे ऑक्सीकरण अंक कहते हैं। <clears throat> जैसे जैसे S N plus two C L two minus two में एस एन की ऑक्सीकरण अवस्था प्लस दो व संयोजकता दो है ना, दो है, वैद्युत संयोजक यौगिकों के मध्य में होने वाली क्रिया आयनिक क्रिया कहलाती है। ये क्या कह रहा है कि अगर आपके पास टिन है, अगर आपके पास टिन है, एस एन है, एस एन प्लस टू है, है ना, तो इसकी प्लस दो संयोजकता नहीं होती। कभी भी दो चीज ध्यान में रखो, संयोजकता और ऑक्सीकरण अंक में क्या अंतर होता है, ये बात आपको पता होनी चाहिए। तो डिफरेंस क्या होता है इन दोनों के बीच में। अगर ऑक्सीकरण अवस्था किसी की भी दिखा रहे हो तो हमेशा वो चार्जेबल होगा, है ना, मैक्सिमम टाइम तो पॉजिटिव ही चार्ज होगा, पर वो चार्जेबल होगा, पर संयोजकता कभी चार्जेबल नहीं होती है। जैसे कि कार्बन की संयोजकता कितनी है, तो हम कहें चार, नॉट प्लस चार या माइनस चार्ज, नो चार, क्योंकि वो चार बंध बनाता है। तो संयोजकता क्या होती है, कोई भी परमाणु के बाह्यतम कक्ष के इलेक्ट्रॉन जो किसी अन्य से बंध बनाने की क्षमता जितनी होती है वही उसकी संयोजकता होती क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल भी इश्यू नहीं है। ओके डन। तो अब आए आयनिक क्रिया में हो गई। तो अब ये कह रहा है कि अपने पास यदि दो की प्लस टू की बात करूं तो वो क्या है, ऑक्सीकरण अवस्था, और केवल दो की बात करूं तो वो क्या होगी आपकी, वो होगी आपकी संयोजकता। समझ में आ गई? कोई भी बच्चा जिसको डाउट हो कि मैम संयोजकता क्या होती है, ऑक्सीकरण अंक क्या होता है, इसने प्लस दो और केवल दो क्यों लिखा, तो मैंने आज क्लियर कर दिया है। तो ये बात आपको बिल्कुल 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 क्लियर रहनी भी चाहिए। ठीक बात है। तो आइए, अतः आयनिक क्रियाओं में तत्व की संयोजकता में वृद्धि ऑक्सीकरण तथा संयोजकताओं में कमी अपचयन को दर्शाती है। जैसे S N plus two C L two minus F E plus three C L three minus three. अब देखो ये बहुत अच्छे से बता रहा है, यहां से इस पे आओ, यहां से इस पे आओ और यहां से इस पे आ जाओ। ठीक बात। अब अपनी ईमानदारी से अपनी अपनी कॉपी में खुद लिखो कि प्लस टू से प्लस फोर हुआ, क्या हुआ भाई? प्लस टू से प्लस फोर हुआ तो क्या हुआ, दो अधिक त्याग दिए, ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण। सी एल टू माइनस से फोर, चार इलेक्ट्रॉन ग्रहण किए, अपचयन। सी एल थ्री माइनस से टू माइनस, एक इलेक्ट्रॉन का क्या किया, दान कर दिया। प्लस थ्री से प्लस टू हो गया, ग्रहण किया। ऑक्सीकरण अपचयन, ऑक्सीकरण अपचयन, हाँ या ना? ये बातें मेरे बताने की जरूरत नहीं है अब, क्योंकि मैं बहुत सब कुछ Redox Reaction से फिर ऑक्सीकरण इंडिविजुअल फिर अपचयन इंडिविजुअल करवाकर अब तुम्हें कह रही हूं कि अपनी अपनी कॉपी में खुद लिख कर देखो कि किसका ऑक्सीकरण हो रहा है, किसका अपचयन हो रहा है। फिर जो मैंने लिखा है वो मैच करो कि मैम ने सही लिखा है या नहीं। तो अगर आप खुद चेक करना चाहते हैं कि हमें कितना समझ में आया है, हमने कितना सही किया है, तो आप यहाँ पर अपने आप चेक कर सकते हैं। क्लियर? बिल्कुल। तो, तो चलिए चलते हैं आगे। एक, यह एक आयनिक क्रिया है। यहाँ पर एसएन की संयोजकता दो से चार हो रही है, जबकि Fe की तीन से दो हो रही है। अतः टिन का ऑक्सीकरण और आयरन का अपचयन हो रहा है। ये तो हमें पहले से पता था, हमने तो ये पहले ही कर लिया था। क्लियर? तो यहाँ पर ऑक्सीकरण की अर्ध अभिक्रिया, अपचयन की अर्ध अभिक्रिया और रेडॉक्स अभिक्रिया आपके सामने है। S N C L two plus two F E C L three, S N C L four plus two F E C L two, S N plus two plus is equal to S N plus four, दो electron, F E plus three plus electron is equal to F E two plus into two. Clear? बात समझ में आई या नहीं? जल्दी से बताओ, ये सब क्लियर हुआ या नहीं कि हम लोग किसी भी अर्ध अभिक्रिया हो या कोई भी रिएक्शन हो उसके अंदर ऑक्सीकरण अपचयन देख सकते हैं या नहीं, हम ये चेक कर सकते हैं या नहीं कि कौन सी रिएक्शन ऑक्सीकरण हो रही है, कौन सी अपचयन हो रही है। अब तो ये सारी रिएक्शंस एकदम क्लियर हो चुकी होगी, अब एकदम दिमाग में क्लियर होगा कि ऑक्सीकरण अपचयन किस तरह से व्यक्त किया जाता है। अब आता है प्रतियोगी इलेक्ट्रॉन स्थानांतरण अभिक्रिया क्या होती है। प्रतियोगी इलेक्ट्रॉनिक स्थानांतरण यानी किसमें किससे ज्यादा इलेक्ट्रॉनों का स्थानांतरण करके कौन पहले ऑक्सीकरण अवस्था या फिर कौन सा ऐसा तत्व है जो ऑक्सीकरण अधिक प्रदर्शित करता है अपचयन, राइट। आइए तो चलते हैं प्रतियोगी इलेक्ट्रॉन स्थानांतरण अभिक्रियाओं को समझने के लिए दो प्रयोग पर विचार करेंगे, जिसमें जिंक धातु की एक पट्टी को एक घंटे के लिए कॉपर नाइट्रेट के जलीय विलयन में रखते हैं। यानी कि आपको वही टेंथ क्लास में एक प्रयोग था, नाइन्थ में भी था, जहां पर कॉपर सल्फेट के विलयन के अंदर लोहे की छड़ को रखा और कुछ समय बाद हमने देखा कि वो रंग जो है वो बदल जाता है, यानी कि जो कॉपर का सॉल्यूशन का कलर नीला होता है वो नीला कलर हल्का ब्राउन होना शुरू हो जाता है, यानी कि या फिर यूं कह दूं कि हल्का हो जाता है कॉपर सल्फेट का कलर। तो इसका मतलब क्या है कि आयरन ने कॉपर को विस्थापित कर दिया, यानी अधिक क्रियाशील कम क्रियाशील धातु को विस्थापित कर देती है, राइट। तो इसी को यहाँ पर दिखाया है, कुछ समय बाद देखने पर कॉपर धातु का लाल रंग की परत जमा हो जाती है, नीला रंग गायब हो जाता। सही है, बात समझ में आ गई होगी। जिंक धातु Zn प्लस टू उत्पाद के रूप में बनती है, सी यू प्लस टू के रूप में विलुप्त होने के लिए इसकी क्रिया आप यहाँ पर देख सकते हैं। आपको स्क्रीन पर अच्छे समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है, यानी कि यहाँ पर कॉपर सल्फेट का विलयन डाला और उसके अंदर आयरन की एक छड़ डाल दी, है ना, सॉरी जिंक की एक छड़ डाल दी। चलो छोड़ो, आयरन की जगह जिंक की छड़ ले लेते हैं। जिंक की छड़ डाली, प्रारंभिक अवस्था में ये था, फिर बीच में कुछ समय तक आधे घंटे बाद ये स्थिति थी, यानी हल्का ब्लू कलर हो गया। और उसके बाद जब अपन देखते हैं किसको बेटा, जब अंतिम अवस्था एक घंटे बाद देखते हैं तो कॉपर की जो छड़ है उसके ऊपर रेडिश कलर आ जाता है, यानी लाल रंग जमा हो जाता है। अब वो लाल रंग जमा होने का मतलब क्या है कि जिंक जो है वो कॉपर को विस्थापित कर देता है, यानी उसकी जगह दूसरा कलर आ जाता है, यानी जिंक कॉपर की जगह आ जाता है। क्लियर, बात समझ में आई। अब चलते हैं आगे। तो देखो बीकर में रखे होने वाली अपचय अपचयोपचय अभिक्रिया। क्लियर, बात समझ में आ गई, अपचयोपचय अभिक्रिया।
<clears throat> चलिए जी, चलते हैं आगे। जिंक तथा कॉपर नाइट्रेट के जलीय घोल के बीच होने वाली अभिक्रिया क्या होती है? जिंक तथा कॉपर सल्फेट जो होता है, जिंक तथा कॉपर नाइट्रेट के जलीय घोल में होने वाली अभिक्रिया, जिंक और कॉपर के साथ रिएक्शन, तो जिंक ने दो इलेक्ट्रॉन का दान किया, प्लस टू में कन्वर्ट हो गई, और कॉपर ने दो इलेक्ट्रॉन को क्या कर लिया, ग्रहण कर लिया। तो वहां क्या हुआ, एक ने दान किया तो ऑक्सीकरण और एक ने ग्रहण किया तो अपचयन की क्रिया संपन्न हो जाती है। तो ये रहा आपके सामने, दो इलेक्ट्रॉनों का दान हो रहा है। <clears throat> हो रहा है या नहीं? जल्दी देखो, जल्दी देखो, जल्दी देखो भाई। यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन का निष्कासन हो रहा है, वहीं पर दो इलेक्ट्रॉन प्राप्ति हो रही है। जब निष्कासन होता है तो क्या होता है, ऑक्सीकरण, और यहाँ क्या हो रहा है, अपचयन। क्लियर? बात समझ में आई या नहीं? जल्दी से बताओ फटाफट फटाफट, सभी बच्चे जल्दी से बता देंगे यस मैम हमें क्लियर हो गया है। सभी को बात समझ में आ जानी चाहिए। क्लियर है हाँ या ना? जल्दी से बताओ फटाफट फटाफट फटाफट। ओके डन। अब चलते हैं आगे। अब आता है अपने पास क्या, दूसरे प्रयोग में हम देखते हैं कि जब कॉपर धातु को एक पट्टी के जिंक सल्फेट के घोल में डुबोते हैं, कॉपर की पट्टी को जिंक सल्फेट में, है ना, कॉपर धातु की छड़ को जिंक सल्फेट के सॉल्यूशन में डुबोया जाता तो क्या होता है, कोई क्रिया दिखाई ही नहीं देती है भाई साहब। यानी ये इतना होशियार है, इतना होशियार है कि कोई क्रिया ही नहीं दिखाई दे रही है, ना ही कॉपर आयन का परीक्षण सफल होता है। तो यार सही बात है। अब एक क्लास में बहुत सारे बच्चे हैं, बहुत सारे बच्चे बैठे हैं, उसमें से क्लास मॉनिटर है, कुछ बच्चे बहुत होशियार हैं, कुछ बेचारे हमारे जैसे दुबले पतले लोग बैठे। अब दुबले पतले लोगों की जगह तो होशियार व्यक्ति उसको झट से उठा कर कह देगा मैं बैठूंगा तुम्हारी जगह, बैठ जाता है। पर बेचारा दुबला पतला व्यक्ति अगर उस मॉनिटर को कहे खड़ा हो तेरी जगह मैं बैठूंगा, पॉसिबल है? बैठ गया तो बैठ गया, कोई बात नहीं, जान दो, बात हुई आई गई। यही होता है ना, बेचारे बेचारे कुछ बच्चे तो ऐसे होते हैं जो भिड़ते ही नहीं है किसी से, कोई बात का क्या विरोध ही नहीं करते हैं, इतने इनोसेंट होते हैं, होते हैं ना। वही बच्चे जाकर के कहते हैं बी बैक सीट पर बैठने वाले बच्चे डॉक्टर्स इंजीनियर बन जाते हैं। हम तो कहते हैं यार ये तो पीछे बैठता था दुबके से, आज इसकी फोटो पेपर में आई है तब लोग जानते हैं। ऐसा मेरा अनुभव है बच्चों एक, आ, मैं बहुत साल हो गए कि, मतलब कि जब मैं टेंथ क्लास में बच्चों को पढ़ाया करती थी, अब तो मुझे बारह साल तो इन बारहवीं और नीट और जेई वालों के बीच ही हो गया। तो वहाँ पर ग्यारहवीं बारहवीं में तो वहाँ पर हमने एक बच्ची थी हमारी, तो किरण मेघवाल नाम से, तो वो बच्ची को बेटा मैंने, हम पूरे साल क्लास में गए हैं ना, कभी भी उस बच्ची को मैंने बोलते हुए नहीं देखा, पीछे बैठती थी कोने में आराम से। वही हमारा टेंथ का रिजल्ट आया और उस बच्ची के आए 98%। माय गॉड, ये कौन किरण मेघवाल हो गई भाई, हमने पूरे साल पढ़ाया है, कैसे मालूम नहीं चला, है ना। अब आप में से कई बच्चे ये भी कह सकते हैं मैडम ये तो आपकी गलती है, आपने ध्यान नहीं दिया। ऐसा हो सकता है, कभी कोई बच्चा टीचर की नजर से चूक सकता है, बट वो कभी किसी बात को लेकर विरोध ही नहीं करे हैं, वो कभी अगेंस्ट हुए नहीं किसी चीज के। मैडम ने जो पढ़ा दिया वो बात सही है, गुरु ने जो शब्द लिख दिए वो सही होंगे, कभी कोई विरोध ही नहीं करे। तो वही बच्चे और वही बच्चे आज डॉक्टर है, है ना। तो वही मैं कह रही हूँ, आप बच्चों को भी मैं यही कह रही हूँ, ऐसी अपने अंदर ऐसे गट्स, ऐसा अनुशासन जीवन में उतारो कि आपको लोग आपकी कामयाब होने के बाद पहचाने कि अच्छा ये तो, अरे ये वो है, है ना। फिर हर कोई भाई बंधु बन जाता है। तो थोड़ा सा विचार करो इन बातों पर भी कि हाँ हम लोग कहाँ पर एग्जिस्ट कर सकते हैं, राइट। चलिए तो शुरू करते हैं। इस विलयन में एच टू एस गैस को प्रवाहित करने पर हमें क्यूप्रिक सल्फाइड सी यू एस का काला रंग अवक्षेप मिलता है। यह परीक्षण बहुत ही संवेदनशील होता है, आपके सामने है। यहाँ पर आपने क्या रखा था, सिल्वर नाइट्रेट क्लियर सॉल्यूशन है, कॉपर की छड़ डाल दी, कॉपर की छड़ डाली हुई है और यहाँ पर नीला रंग विकसित हो रहा है धीरे धीरे, और यहाँ पर नीला रंग पूरा आ गया है। अब यहाँ पर किसका है बेटा, सिल्वर नाइट्रेट का है। सॉल्यूशन किसका है राजा, ए जी एन ओ थ्री का। ये है सबसे कम क्रियाशील, यानी कि सक्रियता श्रेणी की बात करूं तो सिल्वर नीचे की तरफ बैठता है, है ना, सबसे नीचे स्थित है तो वो सबसे कम क्रियाशील है। कॉपर उससे ऊपर है तो वो अधिक क्रियाशील है। तो कॉपर ने सिल्वर को क्या कर दिया, प्रतिस्थापित कर दिया। तो ऐसे प्रतिस्थापन जब होता है तो उसे हम क्या कहते हैं, <clears throat> उसे हम कहते हैं ये अधिक क्रियाशील धातु ने कम क्रियाशील धातु का विस्थापन कर दिया है। तो कॉपर सल्फेट का विलयन तुरंत कॉपर का रंग दिखाई देने लग गया, है ना। ऐसा थोड़ी बेचारा कॉपर को कभी मौका ही नहीं मिलेगा, है ना। हमा, हना, हमारा भी क्या आएगा, तुम्हारा वक्त आया है, हमारा दौर आएगा। तो वही बात है, इसका भी समय आ गया।
चलें, बात समझ में आ गई होगी सभी को, फटाफट हम सब भेज दोगे यस मैम हमें समझ में आ गई। और जो मैंने अभी बात बताई वो रियल है, कहानी नहीं कि मैम ने कहानी सुना दी, वो जो चीज़ें हमने अनुभव की है, हमारा अनुभव जो है वो तुम्हारे काम आएगा, तो इन चीज़ों को ध्यान रखो। चलें अब आधा कॉपर धातु सिल्वर नाइट्रेट के जलीय विलयन में होने वाली अभिक्रियाओं को देखते हैं। तो ये रहा भाई आपके सामने कॉपर एजी और सी यू एजी, ठीक है, इलेक्ट्रॉन की प्राप्ति, तो ये हो गया अपचयन और ये हो गया आपका ऑक्सीकरण। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए जी, इस अभिक्रिया में आयन बनने के कारण घोल का रंग नीला हो जाता है। इस अभिक्रिया में कॉपर का सी यू प्लस टू में ऑक्सीकरण हो जाता है तथा ए जी प्लस का ए जी सिल्वर में अपचयन हो जाता है। किसी का ऑक्सीकरण, किसी का अपचयन, और ये रेडॉक्स अभिक्रिया संपन्न हो जाती है। बताओ बात समझ आई है नहीं? सबको ये बात क्लियर हुई है नहीं? बस इसमें सबसे ज्यादा तो इंपॉर्टेंट क्या है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कौन सी बात है, कौन सी बात है जो आपको पता होनी चाहिए, इतनी पता होनी चाहिए कि कौन सी अधिक क्रियाशील धातु है और कौन सी कम क्रियाशील धातु है। तो इसके लिए मैम हम क्या करें, इसके लिए आपको सक्रियता श्रेणी को प्लीज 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 बच्चों अच्छे से पढ़ो, ताकि ज्यादा नहीं पढ़ो, बहुत कम चीजों को पढ़ो, पर पढ़ो जरूर। जैसे कि एफई को ध्यान में रखो, जिंक को ध्यान में रखो, कॉपर को ध्यान में रखो, एजी को ध्यान में रखो, एयू को ध्यान में रखो। ऐसे कुछ तत्व हैं जिनको आपको पता होना चाहिए कौन कौन अधिक क्रियाशील होता है। ठीक है, चलें, बात समझ में आ गई? ओके ओके ओके, तो चलिए शुरू करते हैं आगे। अब अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है ऑक्सीकरण अंक कैसे निकाला जाता है। तो ऑक्सीकरण निम्नलिखित अभिक्रिया में जिसमें हाइड्रोजन ऑक्सीजन से संयोग करने पर जल बनता है, इलेक्ट्रॉन स्थानांतरण का एक अल्प विदित उदाहरण है। यानी ऑक्सीकरण संख्या कैसे निकाली जाती है, it's a very important topic. यहाँ से क्वेश्चन आता ही आता है इस चैप्टर में, यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में मैं कहूँ छपा हुआ है। जिन बच्चों के जनवरी में एग्जाम है, है ना, जनवरी में एग्जाम है, फाइनल एग्जाम है इलेवेंथ वालों के, तो वो बच्चे तो जो मैंने इंपॉर्टेंट लगाया उसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना, बस उतना पढ़ के चले जाना इस चैप्टर में से, तुम्हारा तो बेड़ा पार नहीं, तुम्हारी तो मैं कहूँ बस ठाकुर जी की दया है। चलो, तो H two plus O two is equal to two H two. यद्यपि यह एक सरल तरीका तो नहीं है, फिर भी हम सोच सकते हैं कि एच टू अणु में हाइड्रोजन परमाणु शून्य स्थिति में है, एच टू ओ धन विद्युत प्राप्त करता है। <clears throat> अब यहाँ पर एक चीज बता रहा है जो क्या कहना चाहता है मैं समझा देती हूँ कि जब भी कोई अणु होता है लाइक एच टू ओ टू, इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट ऑलवेज जीरो होती है, क्योंकि इन पर कोई चार्ज एग्जिस्ट नहीं करता है, ये उदासीन अणु है। क्लियर, समान परमाणु वाले जो अणु होते हैं वो उदासीन होते हैं, उनकी ऑक्सीकरण अंक हमेशा शून्य होता है। इन बातों को आपको जानना होगा, ध्यान में रखना होगा। चले अब ये कहते हैं परिणाम स्वरूप एच टू का ऑक्सीकरण अंक तथा ओ टू का अपचयन होता गया। बाद में हम पाएंगे कि आवेश स्थानांतरण आंशिक रूप से ही होता है।
<clears throat> यह बेहतर होगा कि इसे इलेक्ट्रॉन विस्थापन से दर्शाया जाए, न कि हाइड्रोजन द्वारा इलेक्ट्रॉन निष्कासन से ऑक्सीजन द्वारा इलेक्ट्रॉन की प्राप्ति। समीकरण एक के बारे में जो कुछ बताया गया है वही अन्य सहसंयोजक यौगिकों वाले में बताया गया है। इनके उदाहरण निम्नलिखित हैं। H two plus C L two is equal to two H C L. बस इतना ध्यान कर लेना। इस ओवरऑल थ्योरी में इतना ही बताया गया है कि ऑक्सीकरण संख्या किसकी कितनी होती है। जब कोई अणु होता है, जब कोई मॉलिक्यूल होता है और जिनकी विद्युत ऋणताओं में ज़्यादा अंतर नहीं होता है, वो हमेशा शून्य ऑक्सीडेशन स्टेट में एग्जिस्ट करते हैं। <clears throat> और C H four plus C L two is equal to C C L four और एच सी एल। तो बात समझ में आ गई होगी। चले हाँ या ना, बात क्लियर हो गई होगी। चलते हैं आगे। ऑक्सीकरण अंक से संबंधित नियम, it's a very important topic. थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे किसमें कब क्या चेंज होता है। जिस बच्चे को ये समझ में आ गया उसे रेडॉक्स रिएक्शन संतुलित करनी भी आ जाएगी। तो ध्यान से देखो, किन्हीं दो तत्वों की विद्युत ऋणात्मकता समान नहीं होती है। तो यहाँ पर जो तत्व दिए गए हैं उनकी विद्युत ऋणताएं हमेशा अलग-अलग होती है। हाइड्रोजन से फास्फोरस की अधिक होती है, कार्बन की अधिक, सल्फर की अधिक और क्लोरीन की नाइट्रोजन से भी अधिक होती है। किसी तत्व की ऑक्सीकरण अवस्था धनात्मक और ऋणात्मक हो सकती है। ये याद रखनी है, ये चीज याद रखनी है कि किसकी विद्युत ऋणता किससे ज्यादा होती है। किसी तत्व की ऑक्सीकरण अवस्था हमेशा धनात्मक और ऋणात्मक हो सकती है। ऑक्सीकरण अवस्था शून्य किसकी होती है या पूर्णांक किसकी होती है? ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो माइनस एक बटा दो माइनस एक, यानी कि शून्य भी हो सकती है, ऋणात्मक भी हो सकती है, भिन्नात्मक भी हो सकती है। कहीं पर भी नहीं होता कि हमेशा धनात्मक ही होगी। मैंने कहा था 99% तो या मैक्सिमम टाइम तो धनात्मक ही होती है, उसके अलावा भी एक्सेप्शंस आपको मिल जाते हैं। सो बी केयरफुल, आपको ये चीजें भी ध्यान होनी चाहिए, ठीक है। आइए जी अब चलते हैं। अब हम ऑक्सीकरण संख्या की गणना के लिए निम्नलिखित नियमों को जानने की कोशिश करेंगे कि कौन-कौन से नियम यहाँ पर एग्जिस्ट करते हैं। सहसंयोजक बंध की स्थिति में समपरमाण्विक अणुओं के लिए, समपरमाण्विक अणु जब होते हैं तो हमेशा ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होती है, जीरो होती है। ऑक्सीकरण अंक हमेशा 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 शून्य होता है जब समपरमाण्विक अणु होते हैं, मैं बता चुकी हूँ, इनको अच्छे से नोट भी कर लेना। विषम परमाण्वीय अणुओं के लिए क्या होता है? विषम परमाणु अणु के लिए हमेशा एक प्लस तो दूसरा माइनस होगा, हाँ या ना? एक में plus one minus one plus two minus two plus three minus three. अब आप सोच रहे हो मैम हम आपको कैसे मालूम कि यहाँ दो होगा, यहाँ एक होगा, यहाँ तीन होगा? ऑफ कोर्स मुझे नहीं पता, ठीक वैसे जैसे आपको भी नहीं पता। बस मैं इतना बता रही हूँ कि अगर विद्युत ऋणताओं में अंतर है, सिंगल बॉन्ड है, समान विखंडन है, तो अगर प्लस एक इधर एक इधर तो प्लस एक माइनस एक ही तो होगा।
अगर इसने एक लिया तो ये एक ही तो दे रहा है, तो plus one plus minus one एक ही होगा। ये अगर ये दो इलेक्ट्रॉन दे रहा है तो इसके ऊपर प्लस दो, इससे मान, अगर ये तीन इलेक्ट्रॉन का दान कर रहा है तो यहाँ प्लस तीन और एक तरफ माइनस तीन। भाई देने वाला जितना देगा उतना ही तो हम लेंगे, हाँ या ना? अगर तीन दे रहा है तो तीन प्लस में और माइनस में भी आएगा। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी। चलो जी, अगला है मुक्त आयन में तत्व की ऑक्सीकरण अवस्था शून्य होती है। मुक्त अवस्था आपको सामने दिखाई दे रही है कि मुक्त अवस्था में sodium, copper, I two, C L two, O two यानी समपरमाणविक अणुओं की oxidation state always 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 क्या होती है, शून्य होती है। समपरमाणुवीय अणुओं में उपस्थित परमाणुओं की ऑक्सीकरण अवस्था शून्य होती है। H two O two N two P four S eight बराबर जीरो। किसी तत्व के किसी भी समरूप की ऑक्सीकरण अवस्था शून्य होती है। जैसे कि अपर रूप जितने भी होते हैं किसी भी परमाणु के, किसी भी तत्व के, तो वो हमेशा उनकी ऑक्सीडेशन स्टेट भी शून्य ही होगी। जैसे कार्बन के हीरा, ग्रेफाइट, फुलरीन, इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट ऑलवेज क्या होती है बेटा, शून्य होती है। ये क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं, सो अच्छे से पढ़ लेना। ठीक बात है, कोई दिक्कत तो नहीं है, किसी को भी पूछा नहीं, बहुत टाइम हो गया। अगर बात समझ में आई तो थम्स अप भेज दो जल्दी से, है ना। बातें मत करो यार, तुम बातें बहुत करते हो नालायक, पढ़ लो, तुम्हारे जीवन का सार यही है, पढ़ लो। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। मिश्र धातु में उपस्थित सभी घटकों की ऑक्सीकरण अवस्था शून्य होती है। मिश्र धातुएं जितनी भी होती है, यानी दो या दो से अधिक धातु जब आपस में मिलती है तो मिश्र धातुएं कहलाती है, है ना। जटिल यौगिक C O N O N H three H two ऑक्सीकरण अवस्था शून्य होती है। फ्लोरीन के सभी यौगिकों में फ्लोरीन की ऑक्सीकरण अवस्था माइनस एक होती है और ऑक्सीकरण अवस्था प्लस वन प्लस टू होती है। जरा ध्यान से देखो, बाएं से दाएं जाते हैं तो विद्युत ऋणता बढ़ती है, विद्युत ऋणता बढ़ती है तो ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस की ओर जाती है, है ना। जैसे फ्लोरीन है, हेलोजन तत्व है, उनकी माइनस वन होती है। वहीं पर यदि आप एस ब्लॉक की बात करें तो वहां पर क्या होता है, इलेक्ट्रॉन दान देने की प्रवृत्ति होती है, यानी ये धातुएं होती है, इसलिए इनकी oxidation state plus one plus two में एग्जिस्ट करती है। आवर्त सारणी में पहले दो वर्गों के परमाणुओं के लिए उनकी वर्ग संख्या ही उनकी उच्चतम ऑक्सीकरण संख्या होती है। बिल्कुल एस ब्लॉक की बात करो तो एस ब्लॉक में क्या होगा, प्लस वन, दूसरे एस ब्लॉक का दूसरा वर्ग होता है इसमें प्लस टू, यानी एक इलेक्ट्रॉन दान, फिर दो इलेक्ट्रॉन दान, फिर तीसरे में तीन, चौथे में चार इलेक्ट्रॉन का दान, इस प्रकार वर्गों में डिफाइन किया गया है। हाइड्रोजन की ऑक्सीकरण अवस्था सामान्यतः प्लस वन या माइनस वन ही होती है। हाइड्राइड के रूप में भी होता है हाइड्रोजन और हाइड्रोजन के रूप में भी होता है, तो प्लस वन और माइनस वन दोनों एग्जिस्ट करती हैं। तो जरा ध्यान दें, sodium hydride, lithium hydride, hydrolith, इसे हम लोग हाइड्रोलिथ भी कहते हैं। कैल्शियम हाइड्राइड को क्या बोलते हैं भाई, हाइड्रोलिथ भी कहते हैं।
या प्लस माइनस वन में एग्जिस्ट कर रहा है हाइड्रोजन। ऑक्सीजन की अवस्था सामान्य माइनस टू जो होती है, लेकिन निम्न में अपवाद भी है, माइनस वन और माइनस एक बटा दो। बच्चों इसको गांठ बांध लेना, आज गांठ ही बांध लेना, मैं कहूँ बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, इतना इंपॉर्टेंट है कि पूछो मत। माइनस वाली चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। तो जल्दी से फटाफट बता दो कि आपको बात समझ आई है या नहीं। जल्दी से सभी बच्चे बता देंगे कि यस मैम हमें बात समझ में आ गई है, हमें टॉपिक क्लियर हो चुका है। ओके, यस और नो, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो जी आ जाओ। वैसे ही ओजोन के रूप में भी अगर आप बात करें तो उसमें जो ऑक्सीजन आपस में जुड़ रहे हैं उनकी ऑक्सीडेशन स्टेट भिन्नात्मक रूप से एग्जिस्ट कर रही है। जैसे के ओ थ्री जो है इसका क्वेश्चन जरूर आएगा, it's a very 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 important. तो वहां पर आपको देखना है एफ ओ टू में इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट किस फॉर्म में पाई जाती है, माइनस एक बटा तीन के रूप में भी होती है। तो ये कभी नहीं कहना कि केवल प्लस में होती है, माइनस में भी होती है और भिन्नात्मक भी होती है। चले, ओके डन। एकल परमाणुवीय आयनों की ऑक्सीकरण अवस्था उस पर उपस्थित आवेश के बराबर होती है। ऑक्सीकरण अवस्था प्लस दो होती है। उदासीन परमाणुवीय अणुओं में उपस्थित सभी परमाणुओं की ऑक्सीकरण अवस्था का योग शून्य होता है। उदासीन परमाणु होगा तो उस पर कोई चार्ज नहीं होगा, चार्ज नहीं होगा तो ऑक्सीडेशन स्टेट ऑलवेज क्या कंटेन करेगी, कौन क्या प्रदर्शित करेगी, शून्य ही प्रदर्शित करेगी। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आइए जी, अब ये कह रहे हैं कि आपके पास एच टू एस ओ फोर है, सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट आपको निकालनी है, तो आपको वहाँ स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। बहुपरमाणुवीय जटिल आयनों में सभी परमाणुओं की ऑक्सीडेशन जो स्टेट होती है, है ना, वो उपस्थित होती है, आवेश बराबर होता है। आयनिक बंध के लिए आयन पर धनावेश, धनावेश की ऑक्सीकरण अवस्था, ऋणावेश बराबर ऋणावेश की ऑक्सीकरण अवस्था। बात समझ में आ गई होगी, हाँ या ना? जल्दी से बताओ सभी बच्चे, यस और नो। क्लियर है? ओके डन। तो अब चलते हैं अपन, तो अब ये कह रहे हैं कि बहुपरमाणविक जो जटिल आयन है, अच्छा बहुपरमाणविक जटिल आयन क्या भाई, कि जो एक से अधिक अपने पास क्या है, कोई भी मॉलिक्यूल है उसमें परमाणु की संख्या जो होती है उनमें सभी पर आवेश जो होते हैं वो आवेश किस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो कहते हैं कि आयनिक बंध बनाने के लिए धनावेश पर धनायन की ऑक्सीकरण अवस्था, ऋणायन पर ऋणावेश की ऑक्सीकरण अवस्था। क्लियर है? अब चलते हैं स्टॉक संकेतन, यानी अगला टॉपिक क्या आ जाता है, स्टॉक संकेतन क्या कहता है, जब कोई तत्व दो एकल परमाणविक धनायन बनाता है तो आयनों का एस और इक में विभेदन कर दिया जाता है। यानी कि अगर अपने पास पॉजिटिव चार्ज बढ़ता है तो उसे इक बोल देते हैं और कम होता है तो एस बोल देते हैं।
प्रत्येक एस का उपयोग निम्नतम ऑक्सीकरण संख्या वाले धनायन के लिए तथा उच्चतम ऑक्सीकरण संख्या वाले के लिए किया जाता है। सही बात है। स्टॉक संकेतन में उदाहरण के लिए क्यूप्रस आयन ऑक्सीकरण संख्या plus one, cupric ion C U plus two plus one plus two, S और इक में क्या अंतर है? तो समझ में आ जाता है कि प्लस वन है तो क्यूप्रस बन जाता है, वही प्लस टू है तो क्यूप्रिक बन जाता है। बात समझ में आ गई होगी एस और इक का क्या मतलब होता है। अल्बर्ट स्टोक ने एक नई पद्धति प्रतिपादित की जिसे कि स्टोक तंत्र भी कहते हैं, स्टोक संकेतन भी कहा जाता है बच्चों। फिर कहते हैं कि ऑक्सीकरण संख्या को रोमन संख्याओं के द्वारा व्यक्त किया जाता है और उदाहरण के द्वारा हम ऑक्सीकरण संख्या, वैसे तो मैंने बहुत बार तुम्हें निकालना सिखाई है, but it's a very very important topic. क्यों है इंपॉर्टेंट? इसलिए है इंपॉर्टेंट क्योंकि बेटा जब तक इस ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना नहीं आया तब तक कोई भी रिएक्शन संभव नहीं है। तो यहाँ पर क्या है, नाइट्रोजन पांच ऑक्साइड के रूप में दिखाया जाता है, वहां पर plus one, plus two, plus four, plus one, plus two समझ में आ जाता है क्योंकि नाइट्रोजन प्लस वन से लेकर के प्लस फाइव तक जाता है, है ना। तो इसी वजह से ऑक्सीडेशन स्टेट जो होती है उसकी वेरिएशन आती रहती है। स्टॉक संकेतन के अनुसार यहाँ पर आपके पास जो भी ऑक्सीडेशन स्टेट है उसे हम लोग किस रूप में लिखते हैं, रोमन संख्या के रूप में व्यक्त करते हैं, और ये बात आपको बहुत ही क्लियरली पता होनी चाहिए। चले आइए, इसी प्रकार ऑरस क्लोराइड तथा ऑरिक क्लोराइड को भी आप समझ सकते हैं। ऑरिक और ऑरस क्यों कहते हैं, फर्स्ट और सेकंड, जब आप कहीं, कहीं पर भी स्टॉक संकेतन के रूप में लिख रहे हैं तो वहां पर ऑक्सीडेशन स्टेट को रोमन संख्या में जरूर प्रदर्शित कर दें। क्लियर। स्टेनस क्लोराइड तथा स्टेनिक क्लोराइड, तो नाम से स्पष्ट हो जाता है, एक में ऑक्सीडेशन स्टेट कम है, एक में ज्यादा है, एक में दो है, एक में चार है। तो एक और एस में क्लियरली समझ में आया। बच्चे बहुत बार कंफ्यूज होते हैं तो यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है। इसी प्रकार मर्क्यूरस क्लोराइड मर्क्यूरिक क्लोराइड के रूप में भी प्रदर्शित किया जा सकता है। एज सिमिलर ऑक्सीकरण संख्या में यह परिवर्तन प्रदर्शित किया जाता है कि स्पीसीज ऑक्सीकृत अथवा अपचयित अवस्था में होती है। यहाँ पर भी देख सकते हैं आप, आराम से इस चीज को वेरीफाई कर सकते हैं, आप पूरा क्लियर कर सकते हैं कि हम क्या कहना चाह रहे हैं कि यहाँ पर औरम ने एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लिया, दो ग्रहण कर लिए, दो ग्रहण कर लिए या दो दान कर दिए, तो किस प्रकार से अपन उसको एस और इक में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब आता है अपचय अभिक्रियाओं के प्रकार, यानी कि ऑक्सीडेशन और रिडक्शन यानी Redox Reaction जो आपकी होती है वो बेसिकली कितने प्रकार की होती है। तो देखो बेटा एक बात ध्यान से, है ना, कई बच्चे सोचते हैं कि हमें तो ये दसवीं में भी पढ़ी थी, वहां भी पढ़ी थी, सेम वहीं पर है। जैसे योगज अभिक्रिया यानी दो अभिकारक जुड़कर एक उत्पाद बनाते हैं, लेकिन जो वो अभिक्रिया लिखी जा रही है उसमें ऑक्सीकरण अपचयन हो रहा है या नहीं, तभी वो Redox Reaction में भाग ले पाती है। बात समझ में आई? तो यहाँ पर योग अभिक्रिया इस प्रकार लिख सकते हैं। तो यहाँ A plus B is equal to C. ऐसी अभिक्रिया में अपचय अभिक्रिया होने के लिए ए और बी में से एक या दो से अधिक तत्वों के रूप में होना चाहिए।
ऐसा सभी दहन अभिक्रियाएं जिनमें तत्व के रूप में ऑक्सीजन या अन्य अभिक्रियाएं संपन्न होती है तथा ऐसी अभिक्रियाएं जिनमें डाइऑक्सीजन के अतिरिक्त दूसरे तत्वों का उपयोग हो रहा है, उपोपचय अभिक्रिया कहलाती है। इस श्रेणी में महत्वपूर्ण उदाहरण भी है जो नीचे दिया गया है, जो आपके सामने स्क्रीन पर है। मैं एक एग्जांपल समझाऊंगी, बाकी आपको अपने आप से भी करना है। जैसे कि आपको दिखाया जा रहा है कि ऑक्सीजन है ना, कार्बन और ऑक्सीजन की ऑक्सीडेशन स्टेट की बात करें तो जीरो है, क्योंकि आपको मैं पहले भी बताया है कि परमाणविक रूप में, आणविक रूप में होती है। जब अणु के रूप में कोई तत्व यौगिक होता है तो वो हमेशा ऑक्सीडेशन जीरो प्रदर्शित करता है, और यहाँ पर ये ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फोर और माइनस टू, यानी एक ऑक्सीकरण हो रहा है, एक का अपचयन हो रहा है। तो यानी ये रेडॉक्स रिएक्शन को रिप्रेजेंट कर रही है। ये योगात्मक अभिक्रिया रेडॉक्स योगात्मक अभिक्रिया को प्रदर्शित कर रही है, ठीक वे ये भी और ये भी। तो इस प्रकार एग्जाम्पल खुद भी हम लिख सकते हैं, ये एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगला आता है अपघटन, यानी जब एक अभिकारक एक से अधिक उत्पाद में टूटता है तो उसे अपन क्या कहते हैं, उसे अपन कहते हैं अपचय, अपघटन अभिक्रिया। यहाँ आती है यह अभिक्रिया संयोजन अभिक्रिया के विपरीत होती है। <clears throat> संयोजन अभिक्रिया के विपरीत होती है, यानी कि वहां जुड़ते हैं अभिकारक, यहाँ टूटते हैं। हम देखते हैं कि अभिक्रिया के अंतर्गत उपस्थित यौगिक दो या दो से अधिक विखंडित होता है, जिसे हम तत्व प्राप्त होते हैं। इस श्रेणी में उदाहरण हम नीचे दी गई अभिक्रियाओं से समझ सकते हैं। यह ध्यान देने वाली बात है कि पोटेशियम क्लोरेट के पोटेशियम की ऑक्सीकरण संख्या में कोई परिवर्तन नहीं है। यह बात भी ध्यान देने योग्य है कि सभी अपघटनीय अभिक्रियाएं अपचय अभिक्रियाएं हैं। ये थ्योरी है, थ्योरी से ज्यादा अपने को एग्जाम्पल पर फोकस करना चाहिए ताकि अपने को बात समझ में आ जाए। जैसे कि एच टू ओ है तो यहाँ पर एच टू ओ टू, यहाँ पर देखो बेटा एक और दो है ना, प्लस वन माइनस टू, तो प्लस वन से जीरो हो रहा है, यानी कि ये क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर रहा है, और माइनस टू से जीरो हो रहा है यानी इलेक्ट्रॉन का दान कर रहा है। तो यहाँ पर भी क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण और अपचयन की क्रिया संपन्न हो रही है। जब ऑक्सीकरण अपचयन एक साथ संपन्न हो रहा है किसी अपघटनीय अभिक्रिया में, तो वो क्या कहलाता है बेटा, रेडॉक्स अपघटनीय अभिक्रिया कहलाता है। सिमिलरली ये एग्जाम भी एग्जिस्ट करता है और ये एग्जाम्पल भी एग्जिस्ट करता है। क्लियर है, बात समझ में आ गई तो फटाफट थम्स अप भेजो ताकि सभी बच्चों को मेरी ये बात समझ में आ जाए, सभी को मेरी ये बात क्लियर हो जाए। चले आइए जी, तो यहाँ पर लिखा है कि विस्थापन अभिक्रियाओं में यौगिक का आयन दूसरे तत्व के आयन के द्वारा विस्थापित हो जाते हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि x प्लस वाई जेड बराबर एक्स जेड। विस्थापन अभिक्रिया तो नाम से स्पष्ट है भाई कि अगर एक तत्व दूसरे को विस्थापित करता है तो वो विस्थापन अभिक्रिया कहलाती है। धातु विस्थापन यानी जब धातुओं के द्वारा विस्थापन क्रिया संपन्न होती है तो उसे धातु विस्थापन, और अधातु के द्वारा विस्थापन अभिक्रिया संपन्न होती है तो अधातु विस्थापन कहलाता है। धातु जैसे कॉपर सल्फेट और जिंक है तो जिंक ने कॉपर को क्या कर दिया बेटा, विस्थापित कर दिया, तो वो विस्थापन अभिक्रिया एग्जिस्ट करवा रहा है, हाँ या ना। और यहाँ पर वेनेडियम पेंटॉक्साइड में कैल्शियम, टाइटेनियम में मैग्नीशियम और क्रोमियम में एल्यूमिनियम एग्जिस्ट करता है। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। अब आता है अधातु विस्थापन। तो अधातु के द्वारा जो विस्थापन होता है उसे अधातु विस्थापन कहते हैं। जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है सोडियम एच टू ओ, तो धातु एच हाइड्रोजन अधातु है, है ना। वहीं पर कैल्शियम है धातु, हाइड्रोजन अधातु के रूप में, तो अधातु विस्थापन होता है। कुछ क्षार धातु है, कुछ क्षारीय मृदा धातुएं हैं जो कि क्या करती हैं, हाइड्रोजन का विस्थापन कर देती है, तो उसे अधातु विस्थापन कहते हैं। कितना ईजी है, बट जितना ईजी है उतना ही इंपॉर्टेंट भी है, ध्यान से कर लेना। तो यहाँ पे साफ दिखाई दे रहा है एम जी है और एफ ई है, तो इस तरह से ये रिएक्शन जब ऑक्सीडेशन स्टेट के रूप में आप आ, आ, वेरिफिकेशन कर देते हो, उसको डिस्क्राइब कर देते हो, तो वो रेडॉक्स रिएक्शन हो जाती है ऑक्सीकरण अपचयन के आधार पर। शीतल जल से क्रिया नहीं करती है कुछ अम्ल, यानी कि ये क्या कहना चाहता है, थ्योरी आप खुद से देख लेना, बट मैं ये बता रही हूँ कि अगर कोई धातु जो होती है वो ठंडे जल के साथ क्रिया करती है तो वो कम क्रिया, अधिक क्रियाशील है, और गर्म जल के साथ कर रही है इसका मतलब वो थोड़ा सा कम क्रियाशील है। क्लियर है? चलिए, तो अब आती है असमानुपातन अभिक्रिया। It's a very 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 important reaction. असमानुपातन अभिक्रियाएं क्या होती है? असमानुपातन अभिक्रियाएं वे अभिक्रियाएं होती हैं जिनके अंदर हम क्या देखते हैं, जिनके अंदर हम ये देखते हैं कि अपने पास कोई भी अभिक्रिया हो, कोई भी रिएक्शन हो, उन रिएक्शन में हम देखते हैं कि असमानुपातन अभिक्रिया में एक ही अभिक्रिया में एक धातु का ही, एक ही तत्व का ऑक्सीकरण भी होता है और अपचयन, जैसे हाइड्रोजन है उसका ऑक्सीकरण भी हो रहा है और अपचयन। क्लियर? तो यहाँ पर देखो असमानुपातन अभिक्रिया विशेष प्रकार की होती है। नाम से ही समझ सकते हैं कि अभिक्रिया में तत्व एक से अधिक ऑक्सीकरण अवस्था में पाए जाते हैं, इसलिए असमानुपातन अभिक्रिया कहते हैं। तत्व में एक ऑक्सीकरण अवस्था एक साथ ऑक्सीकृत और अपचयित, यानी एक तत्व ऑक्सीकृत भी हो रहा है और अपचयित भी। असमानुपातन अभिक्रिया में सक्रिय पदार्थ का एक तत्व कम से कम तीन ऑक्सीकरण अवस्थाएं प्रदर्शित करता है। क्रियाशील पदार्थ में यह तत्व माध्यमिक ऑक्सीकरण अवस्था में होता है। रासायनिक परिवर्तन में उस तत्व की या उच्चतर तथा निम्नतर ऑक्सीकरण अवस्थाएं प्रदर्शित होती हैं। सल्फर, क्लोरीन और क्षारीय माध्यम में असमानुपातन अभिक्रिया निम्न तरीके से प्रदर्शित की जा सकती है, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। It's a very important exam में ये एग्जाम्पल जरूर जरूर पूछते हैं, तो बच्चों अच्छे से इसको नोट कर लेना कि जिंक और एच सी एल की यदि मैं बात करूं तो यहाँ पर जिंक धातु और हाइड्रोजन है ना, यहाँ पर हाइड्रोजन है, यहाँ पर क्लोरीन है, यहाँ पर भी क्लोरीन है, ठीक बात है, और यहाँ पर जिंक है, अब यहाँ हाइड्रोजन है। एक धातु क्या क्या प्रदर्शित कर रहा है, zero plus two zero plus one minus one, है ना। तो एक धातु कितनी जगह आपको क्या कर सकता है, ये प्रदर्शित कर सकता है कि वो एक साथ तीन ऑक्सीडेशन स्टेट दिखा रहा है, जिसमें वो ऑक्सीकरण भी कर रहा है और अपचयन भी कर रहा है। जैसे कि जिंक की बात करूं, हाइड्रोजन की बात करूं, तो वो एक साथ तीन ऑक्सीडेशन स्टेट प्रदर्शित कर रहा है। अब आता है अपन इसके अंदर एक H2, मैं एग्जांपल देती हूँ ताकि आपको एकदम क्लियर हो जाए। H2O2 is equal to H2O plus O2 बेटा, ठीक है। अब यहाँ पर हाइड्रोजन ऑक्सीजन जो है minus plus one minus one, यहाँ पर आता है माइनस टू और यहाँ आता है, सॉरी, यहाँ पर आता है क्या भाई H2O, यहाँ आता है प्लस वन माइनस टू और यहाँ जीरो। अब यहाँ ऑक्सीजन को देखो, ऑक्सीजन माइनस वन माइनस टू और जीरो है ना, माइनस वन से माइनस टू जा रहा है यानी कि इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर रहा है, अपचयन। यहां से यहां आ रहा है ऑक्सीकरण। क्लियर है, बात समझ में आ गई। तो एक साथ ऑक्सीजन तीन ऑक्सीडेशन स्टेट प्रदर्शित कर रहा है, तो इसलिए ये क्या है, एक असमानुपातन अभिक्रिया जिसमें एक तत्व तीन ऑक्सीडेशन स्टेट प्रदर्शित करता है। क्लियर है, बात समझ में आ गई। तो चलते हैं आगे। अब आता है उपापचय अभिक्रियाओं को संतुलित करने की विधि। सबसे पहले है उपापचय अभिक्रियाओं को संतुलित करने के लिए दो विधियों का प्रयोग होता है। इसमें से एक विधि अपचायक और ऑक्सीकरण संख्या में परिवर्तन का आधार है। दूसरी विधि में उपापचय अभिक्रिया दो भागों में विभक्त किया जाता है, एक दूसरे की दोनों ही विधियों में प्रचलित है, यानी कि दो अभिक्रियाएं आपको मिलेगी, एक तो अर्ध अभिक्रिया, एक ऑक्सीकरण अंक विधि। तो सबसे पहला है ऑक्सीकरण अंक विधि। इस विधि में आपको क्या करना होता है, इस विधि में आपको सबसे पहले तत्व लेने होते हैं, एक रिएक्शन होती है, उनमें जो तत्व होते हैं उनकी ऑक्सीकरण संख्या निकालनी होती है। जब ऑक्सीकरण संख्या निकल जाती है तो उसके बाद अपन क्या करते हैं कि उसको हम लोग संतुलित करते हैं। सभी तत्वों को सूत्र में प्रदर्शित करो, प्रदर्शित किया, उसके बाद में परमाणुओं को अलग अलग रूप में व्यक्त करके उनके अणु और आयन जो जो समान नहीं है उन्हें संख्या में व्यक्त करके उनमें जो अलग अलग ऑक्सीडेशन स्टेट दी गई है उन्हें आपस में बराबर करना भी जरूरी है। यानी ऑक्सीडेशन जो स्टेट उनकी प्रदर्शित हो रही है वो ऑक्सीडेशन स्टेट क्या समान है, कितनी कम कितनी ज्यादा पर बराबर करनी है, तो इसके लिए उनको अपन संतुलित करने का प्रयास करते हैं। कैसे करते हैं वो अपन यहाँ पर देखेंगे। अगला पद है कि यहाँ पर जलीय माध्यम में हो रही है अभिक्रिया, किस माध्यम में हो रही है, अम्लीय क्षारीय माध्यम में, जिस माध्यम में होगी, अगर अम्लीय माध्यम में तो हाइड्रोजन, क्षारीय तो OH आयन को जोड़ दिया जाता है। तो ये सब बातें यहाँ पर लिखी हुई है थ्योरी में, जो मैंने आपको बोलकर समझा दी है। लास्ट पद में आपको संतुलित करने के लिए ऑक्सीजन को संतुलित करना है तो H2O जोड़ो, हाइड्रोजन को संतुलित करना है तो हाइड्रोजन को ही जोड़ना होता है। क्लियर? तो ये सब आप यहाँ पर थ्योरी में लिखा हुआ है, ये आप अच्छे से समझ सकते हैं। तो अब चलते हैं अपन, अब चलते हैं अपन आगे। तो अपन सबसे पहले देखते हैं ऑक्सीकरण विधि। तो ऑक्सीकरण अंक विधि में सबसे पहले एक रिएक्शन मैं लिख रही हूँ, आप थोड़ा सा ध्यान से देख लेना, ठीक है। ऑक्सीकरण अंक विधि क्या होती है भाई, C R two O seven minus two, clear, minus two plus S O three minus two चले, बात समझ में। अब यहां पर क्या है, C R two O seven minus two, S O three minus two, C R plus three, S O four minus two, clear. अब यहां पर इसके अंदर आपको ये चेक करना है किसका ऑक्सीकरण किसका अपचयन। तो क्रोमियम, क्रोमियम से यहां पर चलो, सल्फर से यहां चले, ऑक्सीडेशन स्टेट लिखना है। तो आप सबको ध्यान में होना चाहिए, आप बच्चे निकालेंगे क्रोमियम प्लस सिक्स में, यहाँ प्लस थ्री में है, यानी तीन इलेक्ट्रॉन की इसने क्या किया है, तीन इलेक्ट्रॉन ग्रहण किए हैं। यहाँ पर क्या है, सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है बेटा, प्लस फोर, यहाँ कितनी है, प्लस सिक्स, क्लियर। यहाँ पर इसने दो इलेक्ट्रॉन का क्या किया बेटा, दान किया, ठीक बात है। तो यहाँ क्या हो गया, अप ऑक्सीकरण, क्लियर है, बात समझ में आ गई, कोई दिक्कत नहीं है। अब अपने को ये रिएक्शन जिसमें ऑक्सीकरण अपचयन क्लियर हो गया, तो अब अपन देखते हैं कि इसके अंदर अपने को ज्ञात होता है कि अपने पास जो क्रोमियम है और जो अपने पास सल्फर है बेटा, ध्यान से देख लेना, क्रोमियम जो है उसमें प्लस सिक्स से, ध्यान से देखो, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ पर क्या कह रहा है कि प्लस छह से प्लस तीन में कन्वर्ट हुआ और यह प्लस चार से प्लस छह में हुआ है ना। तो यहाँ पर तो हो रही है कमी, यहाँ हो रही है वृद्धि, तो कमी और वृद्धि हो रही है कितनी, तो अपन क्या करेंगे, ये है आपके पास, अपने पास, अपने को क्या करना है भाई, अब यहाँ पर कितने की कमी, यहाँ तीन की कमी, यहाँ दो की वृद्धि है ना। तो अपन क्या करेंगे, इसको दो से इसको तीन से क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, उल्टा कर दो, है ना, जिसमें जितनी कमी है उसको उससे गुणा कर दो, जिसमें जिसकी वृद्धि है उसको उससे से गुणा कर दो, ताकि दोनों का ऑक्सीडेशन स्टेट बैलेंस हो जाए। ठीक बात है, बात समझ में आ गई होगी। तो अब अपन ने देखा कि अपने पास किसमें कितने की कमी है वो क्लियर हो चुकी है। तो अब अपन सबसे पहले क्या करेंगे, मैंने बता ही दिया है, क्रोमियम वाले को दो से गुणा कर देना और सल्फर को तीन से गुणा कर देना। तो चलते हैं आगे। अब आता है अपने पास ऑक्सीकरण संख्या बराबर करने के लिए अपन क्या करेंगे, जल्दी से देखो भाई, अपने पास क्या था, क्रोमियम वाली रिएक्शन थी ना, सी आर टू ओ सेवन है ना, प्लस थ्री एस ओ क्या था भाई, three S O three minus two is equal to क्या भाई, two C R plus three plus क्या बेटा, प्लस था अपने पास three S O four minus two. Clear है, बात समझ में आ गई। अब अभिक्रिया आपको दी जाएगी एग्जाम में कि अभिक्रिया किस माध्यम में हो रही है राजा, अम्लीय माध्यम में संपन्न हो रही है। किस माध्यम में संपन्न हो रही है? अम्लीय माध्यम में संपन्न हो रही है। अगर वो अम्लीय माध्यम में संपन्न हो रही है तो अम्लीय माध्यम में संपन्न होने के कारण अब अपने को देखना है कि अपने पास कितने ऑक्सीजन कितने हाइड्रोजन को बैलेंस करता है। तो अपन सबसे पहले देखेंगे कि अपने को ऑक्सीजन को संतुलित करना है। ऑक्सीजन को संतुलित करने के लिए अपन क्या करेंगे, C R O C R two O seven minus कितना था भाई, माइनस टू था ना, भूल गए अपन लगाना। C R two O seven plus three minus two plus three S O three minus two minus two plus कितने भाई, यहाँ दो, इधर कितने हैं ऑक्सीजन, सात आठ नौ दस, नहीं सात और छह, कितने हो गए भाई टोटल। तो अपने को क्या करना पड़ेगा, आठ हाइड्रोजन की क्या हो रही है, बैलेंस करना पड़ेगा। तो अपने को क्या करना है, आठ हाइड्रोजन लगा दो यहाँ, eight H plus is equal to two C R plus three plus three S O four minus two. Done है, कोई दिक्कत ही नहीं है। एच प्लस आ गया, एट एच प्लस। अब हाइड्रोजन को संतुलित करो, पहले ऑक्सीजन को किया, अब एच टू ओ लगाना था ना भाई, एट एच टू ओ कितना है, चार तरी बारह ऑक्सीजन है, और यहाँ कितने, सात और छह तेरह, तो एक ही तो हुआ। एच टू ओ कितने लगाने हैं आपके पास, जल्दी से बताओ फटाफट फटाफट, है ना। ऑक्सीजन को संतुलित किया कि नहीं किया, फोर एच टू ओ, हाँ चार हाइड्रोजन, चार क्या लगाना है भाई, फोर एच टू ओ इधर लगाने हैं, फोर एच टू ओ, तो यहाँ लगा दी एट हाइड्रोजन, ठीक बात है, हाइड्रोजन भी संतुलित हो गया है ना। अब ऑक्सीजन और हाइड्रोजन साथ में ही संतुलित हो गए। अब ऑक्सीजन हाइड्रोजन संतुलित होने के बाद हमें क्या करना है, अब हमें क्या करना है, ऑक्सीजन हाइड्रोजन संतुलित होने के बाद में आपको रिएक्शन चेक करनी है कि ये रिएक्शन क्या है भाई, संतुलित है या नहीं। तो आप चेक करेंगे ये रिएक्शन प्रॉपरली क्या है, बैलेंस्ड है, सही बात है, हाँ या ना, जल्दी से बताओ फटाफट फटाफट फटाफट, यस और नो। क्लियर है? तो अभिक्रिया पूरी तरह से क्या हो गई है, संतुलित हो गई है। अब चलते हैं अपनी अगली अभिक्रिया में, जिसमें अपने को देखना है अर्ध अभिक्रिया। अर्ध अभिक्रिया क्या होती है भाई, इस अभिक्रिया में अपने को दोनों को अलग अलग संतुलित करना होगा और दोनों दोनों को अलग संतुलित करने के बाद में C R two O seven minus two ऑक्सीकरण अभिक्रिया को संपन्न करना होगा। फिर क्रोमियम आयन का अपचयन कहाँ हो रहा है उनको देखना है। तो सबसे पहले अपन देखते हैं कि निम्नलिखित कदम उठाते हैं। चलिए शुरू करते हैं। अपने पास एक रिएक्शन है बेटा, F E, F E plus two plus C R two O seven minus two, हाँ या ना, is equal to F E plus three plus क्या है बेटा, सी आर प्लस थ्री। क्लियर? आओ जी आओ, सबसे पहले अर्ध अभिक्रिया करते हैं, यानी अर्ध अभिक्रिया।
F E plus two से क्या हो गया भाई, F E plus three, C R two O seven minus two से क्या हो गया भाई, C R plus three. Clear. अब यहाँ पर तो संतुलित है तत्व, तो तत्व को संतुलित करो, तत्व, तत्व का संतुलन कैसे होगा, तो एफ ई से तो एफ ई प्लस टू ही रहेगा, एफ ई प्लस टू से एफ ई प्लस थ्री, ठीक है, बट सी आर यहाँ दो है तो वहां दो, C R two O seven minus two is equal to two C R plus three. अब आओ भाई, इसमें तो हाइड्रोजन को संतुलित करना नहीं है, जैसा का है वैसा का वैसा ही रहेगा। इधर हाइड्रोजन ऑक्सीजन को संतुलित करो तो क्या होगा, C R two O seven minus two is equal to two C R plus three is equal to कितने ऑक्सीजन है, सात, तो यहाँ लगा दो सेवन एच टू। ठीक बात है। आप करो भाई हाइड्रोजन को संतुलित, है ना, हाइड्रोजन को संतुलित करो तो एफ ई प्लस टू से एफ ई प्लस थ्री में तो कोई दिक्कत है ही नहीं, बट यहां पर दिक्कत है, C R two O seven minus two plus वहां क्या था सेवन एच टू ओ, तो यहाँ चौदह hydrogen is equal to two C R plus three plus seven H two O. Clear है, कोई दिक्कत है ही नहीं, बात समझ में आ गई है सभी को। अब आओ भाई, अब चलते हैं आगे, इलेक्ट्रॉन को संतुलित करते हैं। इलेक्ट्रॉनों का संतुलन यहां पर और यहां पर, यहां पर प्लस दो है, यहां प्लस तीन है, यानी कि यहां क्या करना पड़ेगा, कितने इलेक्ट्रॉन की कमी, कितने इलेक्ट्रॉन की वृद्धि। तो आप यहां देखेंगे प्लस टू है is equal to plus three है, तो अपन क्या कर दें, एक इलेक्ट्रॉन जोड़ दो, और यहां पर C R two O seven minus two, चौदह प्लस के दो बारह, और यहाँ कितने, तीन दूनी छह, छह तो कितने बचे, छह ही बचे, तो यहाँ पर क्या कर दो, प्लस चौदह हाइड्रोजन प्लस प्लस कितना भाई, छह electron is equal to C R plus three plus seven H two. Clear है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई इश्यू नहीं है, बिल्कुल जी। चलते हैं आगे। अब आता है अपने पास कि दोनों को साथ में संतुलित करने के लिए क्या करो कि इसमें एक इलेक्ट्रॉन समीकरण एक और ये समीकरण दो बोल दो, तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों का संतुलन करने के लिए दोनों में बराबर करने के लिए क्या करो, समीकरण जो एक है उसको छह से गुणा कर दो और जो दो है उसे एक से गुणा कर दो। कर दिया तो क्या होगा भाई, six F E plus two is equal to six F E plus three plus six electron, और यहाँ आ जाएगा C R two O seven, ये तो है वैसा का वैसा ही रह जाएगा, प्लस चौदह H plus plus six electron is equal to two C R plus three plus seven H two. Done है। अब इन दोनों को जोड़ दो तो अपने पास क्या आएगा, C R two O seven minus two plus six F E plus two, है ना, हाँ या ना, plus six electron is equal to क्या होगा, Two C R plus three plus six F E plus three plus क्या भाई, प्लस यहाँ चौदह हाइड्रोजन भी तो थे, H प्लस है ना, plus seven H two O plus six electron, six से सिक्स इलेक्ट्रॉन गए, हाँ या ना, हाँ या ना, जल्दी बताओ जल्दी बताओ, है ना, छह छह इलेक्ट्रॉन गए, बाकी समीकरण जो है वैसी की वैसी रह जाएगी। तो दोनों को मिलाकर के समीकरण का संतुलन क्या हो गया भाई, C R two O seven minus two plus six F E plus two is plus fourteen H plus is equal to two C R plus three plus six F E plus three plus seven H two. Done, कोई दिक्कत नहीं, समीकरण क्या हो चुकी है भाई, संतुलित हो चुकी है, सबको बात समझ में भी आ चुकी है। चलते हैं आगे। अब आता है अपने पास उपोपचय अभिक्रिया तथा इलेक्ट्रोड प्रक्रम। सबसे इंपॉर्टेंट है कि अपने पास जो अभिक्रिया है वो रासायनिक सेल में कैसे वर्क करती है। तो यदि जिंक की छड़ को कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबो दिया जाए तो यह अभिक्रिया संपन्न हो जाती है और कॉपर आयन का अपचयन धातु अपचयन के रूप में कर दिया जाता है। जैसे हम बार बार कह रहे हैं कि अधिक क्रियाशील धातु कम क्रियाशील धातु को अपचयित कर देती है, उसे विस्थापित कर देती है। उष्मा का उत्सर्जन होता है, विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन हो जाता है, तो कॉपर सल्फेट के विलयन से धातु का पृथक्करण भी हो जाता है। कॉपर सल्फेट के घोल में, यानी ये क्या कह रहा है आपको, ये कह रहा है कि अगर आपके पास एक पात्र है, उसमें कॉपर सल्फेट विलयन का अपने पास रखा हुआ है घोल, उसके अंदर अपन ने जिंक धातु की छड़ डाल दी और जिंक सल्फेट के विलयन में जिंक की धातु, कॉपर सल्फेट के विलयन में कॉपर की छड़ डाल के और अपन उसमें धारा का प्रवाह करते हैं, तो वो क्या हो जाता है, एक Redox Reaction उत्पन्न कर देता है। और उसके अंदर अपन देखते हैं कि एक अंतरा पृष्ठ पर एक रासायनिक संयोजन की अभिक्रिया ऑक्सीकरण अपचयन के रूप में संपन्न होती है। ये अपचयन ऑक्सीकरण अर्ध अभिक्रियाओं में उपस्थित स्पीसीज को दर्शाता है। ऑक्सीकरण तथा अपचयन अभिक्रियाओं में भाग लेने वाले पदार्थों को अपचयित करने से ये युग्म प्रदर्शित करते हैं। चले अब आता है इस प्रयोग में दो रेडॉक्स युग्म Zn plus two Zn में C U plus two C U में बदल जाते हैं और अपचयित होने से इन्हें पहले लिखा जाता है। अब हम कॉपर सल्फेट के घोल में बीकर को जिंक सल्फेट के घोल में रखा जाता है और ये लवण सेतु के रूप में कार्य करते हैं। पोटेशियम क्लोराइड जेली के रूप में, यानी कि अगर अपन एक अपने पास दो विलयन रखे हुए हों और उन दोनों विलयन को आपस में जोड़ना हो तो अपने को एक क्या करना होता है, लवण सेतु का कार्य करने के लिए एक पात्र यू आकार की नली लेनी होती है जिसके अंदर अगर अगर नामक या जेली जैसा पदार्थ डाला जाता है। अभी एक डायग्राम से भी मैं आपको इसको समझाऊँगी ताकि आपको सबसे ज्यादा क्लियर हो जाए। फिर ये धारा का प्रवाह करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, धारा का प्रवाह करने के लिए हम क्या करते हैं, हम इस रिएक्शन को बहुत ही अच्छे से क्लियर कर लेते हैं ताकि आपको बात समझ में आ जाए। तो यहाँ पर अपन देख सकते हैं कि धारा का प्रवाह कैसे होता है, किस तरह से अपन रिएक्शन करते हैं। तो आपके सामने एक डायग्राम रखा गया है प्रॉपर, जिसके अंदर आपको देखा गया है कि यहाँ पर Z N S O four का सॉल्यूशन है बेटा, जिसमें जिंक की छड़ लिखी हुई है, और ये सी यू एस ओ फोर का घोल है बेटा, है ना, जिसमें कॉपर की छड़ रखी गई है, और ये है आपका लवण सेतु जिसमें अगर अगर नामक पदार्थ भरा गया है। ये क्या करता है बेटा, ये इलेक्ट्रॉन को संतुलित रखता है, दोनों विलयन में आयन की मात्रा को संतुलित करने का कार्य करता है, और दोनों जो बीकर हैं उन्हें साम्य अवस्था में ये जोड़े रखने का कार्य भी करता है। क्लियर। अब इसमें धारा का प्रवाह जो होता है वो यहाँ पर रासायनिक में एनोड पर माइनस कैथोड पर प्लस होता है, यानी कि ये ऐसी रासायनिक सेल है जिसमें अपने को रिवर्स रिएक्शन भी देखा जा सकता है, यानी कि आपके वो सेल जो पुनः चार्ज, जैसे बैटरी अपने मोबाइल का बैटरी है वो एक रासायनिक सेल है, इसे पुनः चार्ज किया जा सकता है। तो इस प्रकार इसमें धारा का प्रवाह एक लवण सेतु के रूप में होता है, जिसमें हम कॉपर और जिंक के द्वारा से, जिनमें अपन कॉपर जिंक को क्या कर सकते हैं, धारा के प्रवाह को हम देख सकते हैं और विभव का अंतर आ जाता है तो उसे इलेक्ट्रोड विभव कह देते हैं। यदि इलेक्ट्रोड विभव अभिक्रिया में भाग लेने वाले सभी स्पीसीज में इकाई सांद्रता को प्रदर्शित करता है तो उसे अपन मानक इलेक्ट्रोड के रूप में प्रदर्शित कर सकते हैं। मानक इलेक्ट्रोड विभव और इलेक्ट्रोड विभव क्या होता है बेटा, एक बीकर होता है, उसके अंदर सॉल्यूशन होता है, छड़ होती है। अगर उन दोनों के बीच में विभव देखते हैं तो वो इलेक्ट्रोड विभव, और वही विभव यदि दो सौ अट्ठानवे केल्विन ताप पर, दो सौ तिहत्तर केल्विन ताप पर, एक मोल सॉल्यूशन पर अगर धारा का प्रवाह एक एम्पियर हो और फिर विभव उत्पन्न हो जाए तो उसे हम लोग क्या कह देते हैं, इलेक्ट्रोड विभव कह देते हैं। क्लियर है? तो ये एक रासायनिक श्रेणी है जिसे अपन आसानी से चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं कि ये किस तरह से बताया जाता है। ठीक है, तो चलिए जी आज के लिए इतना ही, बस यह क्लास थी आपकी इंटरेस्टिंग, और पूरा चैप्टर आपको मैंने यहाँ पर समझा दिया है। तो अच्छे से इस चैप्टर को कवर करना, अच्छे से इसको नोट करना ताकि आपको सारी बातें क्लियर हो जाए। और कोई भी डाउट हो, आपको लगे कि ये चीज़ समझ में आई तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख के जाओ, हम इसका भी समाधान कर देंगे। ओके, तो चलते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक खुश रहो, मस्त रहो, bye, take care and thank you, thank you so much, thank you.